आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, हम आपके साथ खड़े हैं। ये आपके हर क्वेश्चन जो भी मैं करवा रहा हूँ एग्जैक्टली पूछने जा रहे हो वही क्वेश्चन कि jhasir का वादा है, पूरी वीडियो रिवाइज कर लिया तो आपके लिए स्पेशल मैं बनाऊंगा 3 घंटे में फुल physics. 2 साल का लेक्चर के जो कोर कॉन्सेप्ट थे, जो क्वेश्चंस थे, भाई साहब मैंने आपको 12-13 वीडियो में प्रोवाइड कर दिया। क्या तुम 12-13 वीडियो भी नहीं कर सकते हो? ये सेक्शन होना बहुत जरूरी है। इसके होते ही तो चलो बच्चों लेके आ गया मैं आप लोगों के लिए एक और भी सेशन जिसमें हम लोग बात करेंगे magnetic effect of current, magnetism, EMI, AC और खास करके heat and thermodynamics, dimensional analysis. तो बच्चों इसमें हम लोग बहुत ज़्यादा समय नहीं लगाएंगे, मैक्सिमम से मैक्सिमम 3 घंटे लगाएंगे और इन सारी चीज़ों के जो बेस्ट से बेस्टेस्ट कॉन्सेप्ट है उसको कवर कर लेंगे। ठीक है बच्चों, तो बिना कुछ बातें किए टॉपिक स्टार्ट करें, क्योंकि मुझे पता है आपके पास टाइम नहीं है पढ़ने का, बिल्कुल टाइम नहीं है। क्या 3 घंटे तो टाइम तो होगा बच्चों, अगर ये 3 घंटे टॉपिक देख लोगे, अगर ये 3 घंटे का टॉपिक अच्छे से समझ लोगे तो ये यकीन मानो कि तुम्हारे स्कोर डाउन नहीं होंगे। एक और बात इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, कुछ बच्चे ने हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट की कि सर क्या उधर से अगर मान लो 130 140 बन जाता है तो आप इधर क्यों करें? क्या इस बात की कोई गारंटी है कि आप वहां से जो 130 140 बनेंगे वो आपको सारे सही ही रहेंगे? क्या इस बात की कोई गारंटी है? नहीं गारंटी है। तो हमें तो बैकअप चाहिए कि नहीं चाहिए, प्लान बी चाहिए कि नहीं चाहिए? कोई ना कोई प्लान बी होगा जो उधर से कुछ नंबर कटेंगे तो कोई बैक सपोर्ट करने के लिए आ जाए। तो इसीलिए मैं इस सेक्शन को भी जरूर रखा। मैं चाहता तो इस सेक्शन को नहीं भी करवाता, लेकिन मैं चाहता हूं कि नहीं, ये सेक्शन होना बहुत जरूरी है। इसके होते ही आपकी कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और साथ-साथ आपका जहां भी स्कोर मान लो कहीं से डाउन हो रहा है तो बैक सपोर्ट के लिए आ जाएगा। चलो बिना कुछ बातें किए टॉपिक स्टार्ट करें। तो आज का टॉपिक होगा मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट। सबसे पहले जो ध्यान से देखते जाइए, फटाफट हम बात करेंगे। मान लीजिए कोई करंट कैरिंग वायर है तो आपको तो पता होगा कि कोई भी करंट कैरिंग वायर अपने चारों बगल मैग्नेटिक फील्ड तैयार करता है और उस मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कैसे होगा, उसका तरीका होता है कि इस अंगूठे को बिल्कुल करंट पर रख दो और ऐसे ऐसे करो। तो ऐसे ऐसे करोगे तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है, यहाँ मैग्नेटिक फील्ड बच्चों अंदर की तरफ है, और यहाँ पर अगर हम बात करें, यहाँ पर अगर हम बात करें तो मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ है। तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ है और यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बच्चों अंदर की तरफ है। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं? यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बच्चों बाहर की तरफ है, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बच्चों बाहर की तरफ है और यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बच्चों अंदर की तरफ है। तो होता क्या है कि जैसे ही कोई चार्ज को इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर में थ्रो करते हैं तो मैं देखता हूं कि इस चार्ज को जाना चाहिए था ऐसे, लेकिन ऐसे ना जाकर के ऐसे मुड़ जाता है बच्चों, ऐसे मुड़ जाता है। इसका मतलब मैग्नेटिक, इसके ऊपर में कोई फोर्स लगा है, इसका नाम है मैग्नेटिक फोर्स। मैग्नेटिक फोर्स का वैल्यू निकालने का सिंपल तरीका बताया मैंने F equal to Q into V cross B, मतलब फोर्स का जो वैल्यू होगा वो होगा Q into V cross B। अगर हम बात वैसे करें तो क्या कहेंगे कि V cross B, V cross B बताएगा कि फोर्स का डायरेक्शन किधर होगा। अगर मैग्नीट्यूड वाइज हम बात करें तो F equal to क्या लिखेंगे, Q B V sine theta. ये थीटा क्या है? ये थीटा है बच्चों angle between, angle between force and velocity. उम्मीद करता हूं इतनी बातें समझ में आ गया होगा। अब V cross B हमें बताएगा मैग्नेटिक फोर्स के डायरेक्शन को। देखो कैसे, हम V पे हाथ रख के B की तरफ मोड़ देंगे, B ये रहा मैग्नेटिक फील्ड, हम V पे हाथ रख के B की तरफ मोड़ेंगे तो ये डायरेक्शन बताएगा मैग्नेटिक फोर्स को। तो इसीलिए मैग्नेटिक फोर्स ऐसे लगा होगा और ये चार्ज बॉल इधर मूव कर गया होगा। उम्मीद करता हूँ इतनी बातें समझ में आ गया होगा। ऐसे एक चार्ज बॉल को अगर हम ऊपर थ्रो करते हैं बच्चों, ऐसे थ्रो करते हैं, इसको जाना चाहिए था ऐसे, लेकिन जरा सोचिए कि V तो ऊपर है, मैग्नेटिक फील्ड अभी फिलहाल बाहर की तरफ है, तो V cross B तो मैग्नेटिक फोर्स ऐसे लगेगा और ये चार्ज ऐसे मूव कर जाएगा। तो अब जरा सोचिए, यहाँ पर मैंने, यहाँ पर मैंने ऐसे बात कहा कि मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है, चार्ज को मैंने ऐसे थ्रो किया था, तो बताना है मैग्नेटिक फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा। तो बच्चों मैंने कहा था मैग्नेटिक फोर्स का डायरेक्शन बताएगा V cross B। तो V cross B, V पे हाथ रख के B की तरफ मोड़ दीजिए, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है, तो V cross B, V cross B, तो मैग्नेटिक फोर्स ऐसे हो जाएगा बच्चों, V cross B तो मैग्नेटिक फोर्स ऐसे हो जाएगा बच्चों, V cross B तो मैग्नेटिक फोर्स ऐसे लग जाएगा बच्चों, V cross B ऐसे लग जाएगा, ऐसे लगेगा, ऐसे लगेगा, ऐसे लगेगा, ऐसे लगेगा। इसी प्रकार अगर हम बात करें यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ है तो देखो V, V cross B, V cross B, because magnetic field बाहर की तरफ है तो V cross B, तो नीचे की तरफ लगेगा मैग्नेटिक फोर्स। इस प्रकार मैग्नेटिक फोर्स ऐसे लगता चला जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये बातें आपको समझ में आ रहा होगा कि मैग्नेटिक फोर्स का डायरेक्शन बताने के लिए V cross B काफ़ी है, बट याद रखिएगा ये फार्मूला वैलिड होगा फॉर पॉजिटिव चार्ज ओनली। अगर नेगेटिव चार्ज की हम बात करें तो B cross B हो जाएगा, ना कि V cross B होगा बच्चों। तो चलिए जल्दी जल्दी फटाफट टॉपिक डिस्कस करते जाएं। पहला पॉइंट उठाया बच्चों मैंने कि अगर मान लीजिए कोई चार्ज को motion of charge particle in uniform magnetic field, मान लीजिए इस प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड है बच्चों और एक चार्ज को हमने ऐसे थ्रो किया था, तो आपका जवाब क्या होगा कि V cross B नहीं हो सकता, कारण V और B का दोनों का डायरेक्शन सेम है, V पे हाथ रख के B की तरफ मोड़ा नहीं जा सकता, इसका मतलब मैग्नेटिक फोर्स यहाँ पर जीरो होगा। और दूसरे सेंस में हम लोग ये कह सकते थे बच्चों कि चूंकि V और B के बीच में एंगल जीरो डिग्री है तो Q B V sine zero मतलब फोर्स जीरो। अगर फोर्स जीरो होगा बच्चों तो इसका एक्सेलरेशन भी जीरो होगा, और अगर एक्सेलरेशन जीरो होगा बच्चों तो मैं कहता हूं कि ये चार्ज बॉल कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करता चला जाएगा और इसको कोई रोकेगा नहीं, और ये कांस्टेंट वेलोसिटी से यूं चलता जाएगा। बोलो क्लियर या नहीं क्लियर? उम्मीद करता हूं इतनी बात समझ में आ गया होगा। हम सेकंड पॉइंट पे आके चर्चा करेंगे। हमने क्या किया है बच्चों, इस चार्ज बॉल को परपेंडिकुलर टू मैग्नेटिक फील्ड फेंक दिया मैंने। चार्ज को मैंने परपेंडिकुलर टू मैग्नेटिक फील्ड फेंका है। तो हमें पता है कि जब भी कोई चार्ज को परपेंडिकुलर टू मैग्नेटिक फील्ड में भेजते हैं तो एक, अ, ये जो जिसका जो पाथ होता है वो सर्कुलर पाथ हो जाता है बच्चों, जिस सर्कल का रेडियस होता है M V by Q B, जिस अच्छा M V by Q, M V मतलब मोमेंटम, तो मोमेंटम को हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं twice M into kinetic energy by Q B, और इस काइनेटिक एनर्जी को हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं चार्ज गुना वोल्टेज, चार्ज गुना वोल्टेज। तो इस प्रकार से हम लोग, अ, इस प्रकार से बच्चों रेडियस हम निकाल सकते हैं इस सर्कुलर ऑर्बिट का। अब ऐसे ही तीसरा केस बच्चे आ जाता है कि भाई इसमें हमने निकाला रेडियस, रेडियस कितना था, ये तीनों फार्मूला रेडियस का था। अब हम आपसे पूछेंगे टाइम पीरियड, तो टाइम पीरियड क्या लिखेंगे, two pi M by Q B. Frequency क्या होता है, वन ओवर टाइम पीरियड, तो लिखेंगे Q B by two pi M. अच्छा एक चीज़ आपने देखा है कि टाइम पीरियड जो है, टाइम पीरियड जो है बच्चों वो, वो वेलोसिटी से इंडिपेंडेंट है। इसका ये मतलब है कि एक चार्ज है क्यू, एक चार्ज है क्यू और मास एम है बच्चों, इसको we velocity से छोड़ता हूं मैं। एक और चार्ज है इसका मास एम है, चार्ज क्यू है, इसको टू वी वेलोसिटी से फेंकता हूं, पहले कौन पहुंचेगा? तो कहोगे सर दोनों सेम ही टाइम पर पहुंचेगा, एक बड़े सर्कल में आएगा और एक छोटे सर्कल में आ जाएगा बच्चों। क्यों आएगा? क्योंकि हम कह सकते हैं इसमें हो क्या रहा है, जरा समझने की कोशिश करिएगा। एक को मैंने वी के साथ फेंका था, एक को मैंने टू वी के साथ फेंका था, तो हुआ क्या जरा उसको समझने की कोशिश करिएगा कि ये जो जिसके पास वेलोसिटी ज़्यादा है उसका रेडियस तो ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन टाइम पीरियड को वी से कोई मतलब नहीं है। तो पहले कौन पहुंचेगा? तो कहोगे दोनों सेम टाइम पर आएगा बच्चों, सेम टाइम पर आएगा, लेकिन एक का रेडियस बड़ा होगा, एक का रेडियस छोटा होगा। ऐसे ही तीसरा केस में देखिए इस प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड था और हमने चार्ज को ना तो मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में फेंका, ना मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर फेंका, हमने इस चार्ज को मैग्नेटिक फील्ड के साथ थीटा एंगल के साथ फेंका बच्चों। तो आप तो जानते हो कि इस वी के दो कंपोनेंट होंगे, वी कॉस थीटा और वी साइन थीटा. जैसे कि आप जानते हो कि V cos theta magnetic field के पैरेलल हो गए, इसका मतलब ये कांस्टेंट स्पीड से चलता जाएगा, मतलब ये स्ट्रेट लाइन पाथ पर ले जाएगा इसको। और V sine theta magnetic field के परपेंडिकुलर है तो ये इसको सर्कल में नचा देगा बच्चों। इसका जो रिजल्टेंट पाथ होगा कुछ ऐसा होगा, ये सर्कुलर भी है और स्ट्रेट लाइन पाथ पर भी है, और इन दोनों का जो कंबाइंड नाम होगा वो नाम होगा हेलिकल पाथ। इस हेलिक्स का रेडियस क्या होगा बच्चों? इस हेलिक्स का रेडियस हो जाएगा M V sine theta by Q B. Time period क्या लिखेंगे बच्चों? Two pi M by Q B. Frequency क्या लिखेंगे बच्चों?
Q B by two pi M. अब एक और इंपॉर्टेंट बात होता है pitch of the helix. Pitch क्या होता है जरा उसको समझिए कि वन टाइम पीरियड में, वन टाइम पीरियड में ये कितना आगे ड्रिफ्ट करता है, ये कितना आगे ड्रिफ्ट करेगा, एक टाइम पीरियड पे ये कितना आगे खिसका, उसी को कहते हैं पिच ऑफ द हेलिक्स। तो पिच निकालने का सिंपल फार्मूला लिख दिया मैंने, two pi M V cos theta by Q B. उम्मीद करता हूँ ये बातें समझ में अच्छे से आ गया होगा बच्चों। हम फिर बात करेंगे, फिर आपसे चर्चा करेंगे। अब यहाँ पर दो क्वेश्चंस उठाया मैंने। पहला क्वेश्चन है, कहना क्या चाह रहा है कि two particles X and Y, दो पार्टिकल्स है जिसका, जिसका नाम है एक्स और वाई, ठीक है, हैविंग इक्वल चार्ज, जिसके पास चार्ज इक्वल है, जिसके पास चार्ज इक्वल है, after being accelerated through the same potential difference, ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस दोनों का सेम कर दिया मैंने, इसका भी वी नॉट और इसका भी V naught, enters through a uniform magnetic field, describe a circular path of radius R1 and R2. And you know radius होता क्या है बच्चों? रेडियस का फॉर्मूला होता है twice m q v naught by क्या, देखो यहाँ पर चेक करो रेडियस कितना था, m v by q b, m v by q b, या इस फार्मूला को यूज करो twice m q v naught by q b, twice m q v naught by q b. अब जरा ध्यान दीजिए, तो ये फार्मूला को यूज करेंगे तो हमें कह रहा है कि आ, मास का रेशियो क्या होगा। तो सिंपल सा जवाब दीजिए ऐसे कि R one by R two, R one by R two is equal to under root में M X by M Y, कारण पहले का मास एम एक्स, दूसरे का मास एम वाई, ये कांस्टेंट, ये कांस्टेंट, ये कांस्टेंट, ये कांस्टेंट, ये कांस्टेंट, रेडियस प्रोपोर्शनल टू क्या आ जाएगा, मास। यहाँ पर रेडियस प्रोपोर्शनल टू मास हो रहा है, तो R one by R two क्या लिखोगे बच्चों, अंडर रूट में M X by M Y. तो मैं लिख सकता हूँ, हमसे पूछा जा रहा है ratio of mass of X to that of mass of Y, तो बड़ी आसानी से हम कह देंगे R one by R two का whole square, R one by R two का होल स्क्वायर। तो option number B part is correct options. उम्मीद करता हूं आपको बहुत अच्छे समझ में आ रहा है। याद रखें, कई बच्चे का कमेंट आया कि सर वीडियो बहुत ज्यादा हो गए हैं, कैसे संभालें। तो मेरे बच्चे एक बात बताओ, दो साल का लेक्चर, दो साल का लेक्चर के जो कोर कॉन्सेप्ट थे, जो क्वेश्चंस थे, भाई साहब मैंने आपको बारह तेरह वीडियो में प्रोवाइड कर दिया। क्या तुम बारह तेरह वीडियो भी नहीं कर सकते हो? यार तुम बारह तेरह वीडियो नहीं कर सकते हो, इतने बड़े डॉक्टर कैसे बनोगे?
कैसी कैसी बातें करते हो यार, बचपना वाली बातें तो मत किया करो। बारह तेरह लेक्चर नहीं कर पाओगे यार, तीन चार टेस्ट नहीं कर पाओगे तुम, तो बताओ इतने बड़े डॉक्टर कैसे बन पाओगे। हिम्मत नहीं हारना मेरे बच्चे, हिम्मत नहीं हारना है, लगे रहो, हिम्मत तो बिल्कुल नहीं हारना। ना मैंने कभी हिम्मत हारा, सुबह से बुखार से था, सुबह से बुखार से था बच्चों, उठ के खड़ा हुआ हूँ, तुम लोगों के लिए वीडियो शूट कर रहा हूँ कि हमारे बच्चे को कहीं पर स्कोर डाउन ना हो जाए। और तुम्हारे मुंह से अगर ऐसे वर्डिंग सुनता हूँ कि सर ये सर वो, बड़ा कष्ट होता है यार। करना तो पड़ेगा ही तुम्हें, करना तो बच्चे पड़ेगा ही तुम्हें। बारह तेरह वीडियो है उसको रिवाइज करो ना यार, दिक्कत क्या है। कई वीडियो तो कई बार तुम रिवाइज कर लियो, थोड़े और रिवाइज कर लो यार, अच्छा हो जाएगा पेपर, मस्त पेपर होगा, चिंता ना करो बस। चलो आगे बढ़ते हैं। यहां पर देखो बच्चों, क्या कि two identical charges particles enters a region of uniform magnetic field with the same speed but an angle 30 degree with 60 degree with the magnetic field. इसका मतलब ये तीसरा वाला केस है, पिच वाला केस है, ये हेलिकल पाथ वाला केस है। इसमें कह रहा है कि लेट ए जो है ratio of their time period T one by T two, B जो है ratio of radius R one by R two, और जो सी है वो ratio of pitch P one by P two. As you know time period को कोई मतलब ही नहीं है, two pi M by Q B से मतलब है आइडेंटिकल चार्ज है, मास सेम क्यू सेम, इसका जो वैल्यू होगा वो तो वन हो जाएगा बच्चों। हम बी की बात करें तो रेडियस होता क्या है, M V by Q B, M V by Q B, आप देख सकते हो नहीं, रेडियस कितना होता है, M V sine theta by Q B, M V sine theta by Q B. Radius क्या होता है बच्चों, M V sine theta by Q B, क्योंकि यहाँ पर हेलिकल पाथ की बात हो रही है बच्चों, तो radius proportional to sine theta, तो मैं लिख सकता हूँ sine theta one by sine theta two, you know sine thirty degree half, sine sixty degree root three by two, ये से ये कट जाएगा, वन बाई रूट थ्री आ गया, वन बाई रूट थ्री आ गया। अगर हम पिच की बात करेंगे बच्चों तो पिच क्या होता है, twice M V cos theta by Q B, यही था ना, देखो चेक चेक करो, ट्वाइस एम, देखो यहाँ पर देखो twice M V cos theta by Q B, तो यहाँ पर क्या कह सकते हो कि जो पिच है प्रोपोर्शनल टू कॉस थीटा है, तो cos theta one by cos theta two लिख दोगे आप। तो बच्चों बताओ कॉस थर्टी क्या होता है, root three by two, cos sixty क्या होता है, वन बाई टू डिवाइडेड, बड़ी आसानी से हमने क्या दिया रूट थ्री। तो बोलो कौन सा ऑप्शन सही है बच्चों, तो हम कहेंगे ए बराबर बी गुना C, yes A equal to B Guna C.
D part is absolutely correct answer. उम्मीद करता हूं आपको समझ में बहुत अच्छे से आ रहा होगा। आगे बढ़िए, रुकिए मत, रुकिए मत, आज पढ़ने के लिए बहुत कुछ है, रुकिए मत। अब यहाँ पर देखो, जब भी तुमसे पूछा जाए time spent in the magnetic field, इसका एक टेक्निक बताता हूँ, इसका एक टेक्निक बताता हूँ, तुम इसको याद रखो कि जो टी का वैल्यू होता है वो होता है T by two pi into delta phi. अगर तुम ये टेक्निक याद रखोगे तो सारे क्वेश्चन तुमसे बन जाएंगे। टी बराबर T by two pi into delta phi. अब यहाँ पर क्या बोला गया कि एक चार्ज बॉडी को मैंने, देखो एक चार्ज बॉडी को हमने इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर में एंट्री करवाया। अगर इधर भी मैग्नेटिक फील्ड होता तो पूरे सर्कुलर पाथ में आ जाता, लेकिन इसने क्या बोला कि नहीं, मैग्नेटिक फील्ड बस इतना दूर ही है। तो अब ये क्या होगा, ये सर्कल में जाएगा, लेकिन सर्कल में जाएगा कि नहीं जाएगा उसी कंडीशन देखना पड़ेगा। तो पहला कंडीशन है डी, पहला कंडीशन है बच्चों, पहला कंडीशन है, जरा सोचो कि ये जो डी है, ये जो डी है, सुनते जाना, ये जो डी है वो M V by Q B से बड़ा है। अब M V by Q B से क्या मतलब, क्या इसका मतलब मैं समझाता हूं तुम्हें। इसका मतलब ये है कि रेडियस तो होता है M V by Q B, अगर डी का वैल्यू रेडियस से बड़ा होगा बच्चों तो क्या होगा, जरा सोचो समझो बताओ। तो फिर क्या होगा कि ऐसे जाएगा और ऐसे निकल जाएगा बच्चों, ऐसे जाएगा और ऐसे निकल जाएगा। तो बताओ इसके और इसके बीच में फेज का कितना डिफरेंस, 180 डिग्री का फेज का चेंज आ जाएगा। तो हम क्या बोलेंगे, कितने देर तक समय व्यतीत करेगा, T by two pi into delta phi, delta phi is 180 degree pi, pi से पाई कट जाएगा, तो कितने देर तक इसके अंदर में रहेगा, T by two pi. T होता क्या है बच्चों, two pi M by Q B और डिवाइडेड बाई टू, टू से टू कट जाएगा, तो टी का वैल्यू आ जाएगा बच्चों पाई एम बाई क्यू बी। उम्मीद करता हूं ये बातें आपको समझ में आ रहा होगा। फिर ऐसी बात करेंगे, यहाँ पर एक और बात कहा कि जो डी का जो वैल्यू है, जो डी का जो वैल्यू है बच्चों, यहाँ पर समझने की कोशिश करिएगा, ये जो डी का वैल्यू है वो M V by Q B से छोटा है। मतलब ये जो डी है वो इसके M V by Q B से छोटा है, मतलब इसके डी रेडियस से छोटा है, इसके डी रेडियस से छोटा है। तब क्या होगा, जरा एक बार सोचो, फील करो थोड़ा सा। इस बार थोड़े अजीबोगरीब कॉन्सेप्ट नहीं दिख रहे हैं, सिंपल सा वही बातें हैं कि ये ऐसे निकल जाएगा बच्चों, क्योंकि वो हुआ क्या है जरा सोचो एक बार कि मैग्नेटिक फील्ड जो है ये बच्चों ऐसे कुछ निकल जाएगा, देख सकते हो बच्चों, कुछ ऐसे निकल जाएगा ये। और हम कहेंगे कि चूंकि इसका रेडियस जो है ना वो डी से बड़ा होगा, तो अगर ये ऐसे निकलेगा तो जरा यहाँ पर देखो ध्यान से, ये एंगल थीटा हो जाएगा फिर, तो ये एंगल भी थीटा हो जाएगा बच्चों। तो हम क्या बोलने वाले हैं जरा सोचो कि भाई ये रेडियस आर होगा और ये डी है, तो मैं लिखने वाला हूँ कि जो टी होता है वो होता है T by two pi into delta phi. तो डेल्टा फाई कैसे निकालोगे जरा सोचो। इस केस में sine theta is perpendicular, perpendicular D हो गया बाय हाइपोटेनियस, तो थीटा तो निकल गया, टी का वैल्यू निकालोगे two pi M by Q B divided by two pi into sine inverse D by R. यहाँ से टू पाई से टू पाई कैंसिल कर दीजिए, तो कितनी देर तक मैग्नेटिक फील्ड के अंदर में रहेगा, तो आपका जवाब होगा M by Q B sine inverse D upon R. R क्या है, M V by Q B. बड़ी आसानी से बच्चों हम लोग इसका वैल्यू निकाल देंगे, इतने देर तक ये इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर में रह सका है, इतने देर तक ये मैग्नेटिक फील्ड के अंदर में रह सका है। हम आगे बढ़ते हैं बच्चों, फिर हम बात करेंगे। अब यहाँ पर देखिए बहुत प्यारा क्वेश्चन आ रहा है, कह रहा है यहाँ तीन रीजन है, रीजन वन, रीजन टू और रीजन थ्री। तो velocity the particle enters region three only, क्या पार्टिकल को दोबारा, पार्टिकल को तीसरे रीजन में आने के लिए क्या होना पड़ेगा? तो मैं क्या बोलने वाला हूं जरा सोचो कि पार्टिकल को तीसरे रीजन में जाने के लिए, देखो ध्यान से देखो, हम ये कहेंगे कि अगर, अगर ये डी, अगर ये डी रेडियस से बड़ा हो जाए, अगर ये डी रेडियस से बड़ा हो जाएगा तो पार्टिकल वन से वापस आ जाएगा। सोच के देखो, अभी क्वेश्चन किए थे कि अगर ये डी, अगर ये डी बच्चों, अगर ये डी, अगर ये डी रेडियस से बड़ा हो जाएगा, इसके रेडियस से बड़ा हो जाएगा, तो मैं क्या बोलूँगा कि ऐसे जाएगा और वापस आ जाएगा इसी फील्ड में। तो भाई हम क्या कहेंगे कि अगर इस डी का वैल्यू, डी का मतलब क्या है यहाँ पर एल, अगर एल का वैल्यू इसके रेडियस से छोटा पड़ जाए, इसके रेडियस से छोटा पड़ जाए, तो भाई साहब इस रीजन से निकलना ही पड़ेगा, क्योंकि ये पूरे, पूरे सर्कल में, सेमी सर्कुलर में ये मूव नहीं कर पाएगा। जैसे कि मैंने पीछे वाले एग्जाम्पल में करवा के दिखाया था कि देखो अगर इसका रेडियस, जो इसका रेडियस है ये इस डी से बड़ा होगा तो फिर कैसे ये वापस आएगा उस पर। तो इसलिए हम कहेंगे कि तीसरे रीजन में एंट्री कर सकता है जब एल का वैल्यू आर से छोटा हो जाए। और आप जानते हो कि जो आर होता है वो होता है M V by Q B, तो मैं कह सकता हूँ व्हेन वेलोसिटी का value Q B L by M से बड़ा होगा तो ये रीजन तीन में आ जाएगा बच्चों, इसलिए इसका आंसर होगा ए पार्ट। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में अच्छे से आ गया होगा। फिर हम बात करेंगे बच्चों, अभी आपके सामने स्क्रीन पर एक छोटा सा क्वेश्चन आ गया बच्चों, बहुत प्यारा क्वेश्चन है।
बहुत प्यारा क्वेश्चन है बच्चों। इसमें क्या कह रहा है कि एक नेगेटिव चार्ज है और एक पॉजिटिव चार्ज है, इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर में है, इसको वी वन से फेंक रहा हूं और इसको वी टू से फेंक रहा हूं। तो कह रहा है कि बताओ कि दोनों कैसे नहीं टकराएगा। प्रॉब्लम क्या आ रहा है कि भाई ये टकराएगा क्यों, जरा उसको समझने की कोशिश करो कि जैसे इसको फेंकेंगे तो आप तो जानते हो कि V cross V, V cross V positive charge के लिए तो इधर भागेगा और मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर जा रहा है, मतलब ये सर्कल में नाच जाएगा बच्चों। और नेगेटिव चार्ज जो होगा, नेगेटिव चार्ज के लिए क्या होता है, वी क्रॉस बी नहीं बी क्रॉस बी, तो वी क्रॉस बी तो इधर भागेगा, तो ये ऐसे घूम जाएगा बच्चों और ये ऐसे घूमेगा। तो मेरे कहने का मतलब है कि ये टकराएगा कब, जब देखो टकराएगा तो तब ना, ये टकराएगा कब नहीं, जब इसे डी का value twice of R one plus twice of R two से अगर बड़ा हो जाए तो ये कभी नहीं टकराएगा बच्चों। अगर इसके बीच की जो सेपरेशन है ये इसके डायमीटर प्लस इसके डायमीटर से बड़ा हो, तो ट्वाइस ऑफ रेडियस वन और ट्वाइस ऑफ रेडियस टू से बड़ा हो जाए तो कभी नहीं टकराएगा। तो D greater than twice R one plus R two बच्चों। और R one plus R two क्या लिखेंगे जरा बताइए। R one is M V by Q B, M V one by Q B plus M V two by Q B. है कोई ऑप्शन तो चेक करें प्लीज। ऑप्शन कौन सा होगा बच्चों कि डी का value twice M by Q B into V one plus V two से बड़ा होना चाहिए, तो ये कभी नहीं टकराएगा, ये कभी कोई मतलब नहीं बनता टकराने का। तो उम्मीद करता हूं आपको ये बातें समझ में बहुत अच्छे से आ गया होगा। आज हम बहुत देर आपसे बात नहीं करना चाहते क्योंकि पढ़ाने के लिए बहुत कुछ है, बहुत ज़्यादा टॉपिक है और हम चाहते हैं कि इतना बैकअप दे दें, इतना बैकअप दे दें आपको कि स्कोर डाउन नहीं होने दें। जो आपसे वादा किए थे 160 उससे ऊपर ला के रहें। इसके लिए हमें हर चीज़ों का बैकअप लेके चलना होगा। Plan A, plan B, plan C सारे बना के बैठना पड़ेगा। इसलिए मैं सारे प्लान बना के बैठा हूँ कि आपको स्कोर तो डाउन नहीं होने देंगे। आपको पता ही होगा स्कोर नहीं डाउन होने के लिए। अब मुझे लगा कि आपने सारा वीडियो रिवाइज कर लिया, पूरे वीडियो रिवाइज कर लिया, तो आपके लिए स्पेशल मैं बनाऊंगा 3 घंटे में फुल फिजिक्स। हो सकता है कल ही आपके सामने आए, मैं आपको ग्रुप में मैसेज कर दूंगा। 3 घंटे में पूरी फिजिक्स का ऐसा कुछ सीरीज ला रहा हूं मैं कि 3 घंटे में आप पूरी फिजिक्स को रिवीजन करते रहोगे। हर दिन आपको एक सेट, एक सेट, एक सेट करवाते चले जाऊंगा ताकि आपको जल्दी जल्दी रिवीजन हो जाए और चीज़ों को वहां पर बस दे दनादन, दे दनादन गोल बस। चलो स्टार्ट किया जाए। यहाँ पर क्या कह रहा है कि motion of charge particle in combined electric and magnetic field. अब यहाँ पर देखो पहला केस बोला कि particle is moving in crossed electric field and magnetic field with constant velocity. अब एक चार्ज बॉडी है जो वी वेलोसिटी से जा रहा है बच्चों, जो कि मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों के परपेंडिकुलर है। अब यहाँ पर देखो इलेक्ट्रिक फील्ड मान लो अंदर है, मैग्नेटिक फील्ड इधर है और चार्ज ऐसे दौड़ रहा है। अब सोच के देखो कि हुआ क्या इसके साथ, जरा एक बार फील करो इसके साथ क्या हुआ होगा। तुम कहोगे कि सर इसके साथ ये हुआ कि V cross B, V cross B, तो मैग्नेटिक फोर्स ऊपर की तरफ लग गया बच्चों, मैग्नेटिक फोर्स तो ऊपर की तरफ लग गया बच्चों। लेकिन अगर हम बात करें कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स किधर लगेगा, तो आपका जवाब होगा कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो लगेगा वो नीचे की तरफ लगेगा। ये रहा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ये रहा मैग्नेटिक फोर्स, और इस चार्ज को चलना है कांस्टेंट वेलोसिटी v से। ये कब संभव होगा बच्चों? जब मैग्नेटिक फोर्स का मैग्नीट्यूड और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का मैग्नीट्यूड दोनों बराबर हो जाए, मतलब Q B V sine theta, Q B V, Q into V cross B, Q E के बराबर होगा। और यहाँ से एक बहुत अच्छा रिजल्ट आ रहा है सामने कि भाई V बराबर E बाई B, बहुत अच्छा रिजल्ट आ गया सामने कि V बराबर E बाई B। और इस केस में ये जो चार्ज बॉडी है वो स्ट्रेट लाइन पाथ पर चलता जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में ये यहाँ तक अच्छे से आ गया है बच्चों, बिल्कुल समझ में अच्छे से आ गया है। हम आगे केस में आते हैं, फिर से बात करते हैं। इसमें बोला गया कि if E parallel to B and initial velocity is zero, भाई E पैरेलल टू बी और इनिशियल वेलोसिटी इज जीरो, तो देखो इसके सिचुएशन को फील करो। स्टेशनरी चार्ज पर मैग्नेटिक फोर्स कभी, मैग्नेटिक फील्ड कभी फोर्स लगाता नहीं, इसलिए मैग्नेटिक फील्ड की कोई औकात फिलहाल नहीं है। लेकिन इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ने इस पर धक्का दिया ऊपर की तरफ, और जैसे ही धक्का दिया तो you know जैसे ही धक्का दिया बच्चों तो इसको एक्सेलरेट करवा दिया। कितना एक्सेलरेट करवाया तो कहोगे कि सर इसको एक्सेलरेट करवाया था क्यू गुना ई, और ये हो गया बराबर एम ए। तो इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, क्या हुआ जरा सोचो। इसका ये मतलब है कि इसको इतने एक्सेलरेशन प्रोवाइड कर दिया। अब इसका वेलोसिटी जीरो था, लेकिन अब जैसे ही एक्सेलरेशन प्रोवाइड किया तो कुछ समय के बाद इसकी वेलोसिटी हो जाएगा u प्लस ए टी। अब हम कहेंगे इनिशियल तो जीरो था, लेकिन एक्सेलरेशन है Q B by M into T, तो बस इसकी वेलोसिटी बदल गया Q E by M into T. समय के साथ साथ इसकी वेलोसिटी बदलता रहेगा। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि इसकी वेलोसिटी आज भी इसी लाइन पर है। अगर इस री लाइन पर ये चार्ज मूव करता रह गया तो भाई मैग्नेटिक फील्ड अभी भी कुछ नहीं कर पाएगा। कारण क्या होगा कि इसकी वेलोसिटी का डायरेक्शन इस तरफ है और मैग्नेटिक फील्ड भी इसी डायरेक्शन में है, तो कोई फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स तो लगना है नहीं, बिकॉज we और बी पैरेलल हो चुका है। तो इस केस में हम कहेंगे कि चार्ज जो है वो इसी स्ट्रेट लाइन पाथ पर यूं ही चलता जाएगा, तो मतलब इसका जो पाथ होगा बच्चों वो स्ट्रेट लाइन पाथ कहलाएगा। उम्मीद करता हूं आपको समझ में यहाँ तक तो अच्छे से आ गया होगा बच्चों।
फिर ना आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, रुको मत, चलते जाओ बच्चों, रुको मत। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या कह रहा है कि E parallel to B, E parallel to B और initial velocity is equal to zero, not equal to zero, मतलब ये कांस्टेंट से चल रहा है लेकिन v परपेंडिकुलर टू दोनों। अब क्या है जरा सोचो, v और b परपेंडिकुलर होगा तो ये क्या करेगा, इसको सर्कल में नचा देगा, सर्कल में नचाएगा, ये ऐसे नचा देगा इसको, और ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इसको ऐसे नचाएगा। तो इसका जो पाथ होगा वो ऐसा होगा, हेलिकल पाथ। इसका जो पाथ होगा वो हेलिकल पाथ होगा विद इंक्रीजिंग पिच। तो इसका जो पाथ होगा वो कैसा होगा, हेलिकल पाथ। यहाँ पर एक छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं, क्या कहना चाह रहा है कि proton is moving with constant velocity. एक प्रोटॉन है इस जो मूव कर रहा है कांस्टेंट वेलोसिटी दो गुना दस का पावर पाँच मीटर पर सेकेंड से in cross electric field and magnetic field. अब जैसे cross electric field and magnetic field में जाएगा बच्चों, तो हम तो बहुत अच्छे से जानते हैं ना बच्चों कि वी का जो वैल्यू होता है वो होता है ई बाई बी। अब देखो ई बाई बी का वैल्यू दे रखा है दो गुना दस का पावर पाँच, बहुत अच्छी बात है। चलो इसको इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं। अब इसने क्या बोला बच्चों, इसने क्या बोला, इफ ई इज रिमूव, जैसी इलेक्ट्रिक फील्ड को रिमूव किया है तो पार्टिकल मूव सीधा चार सेंटीमीटर रेडियस सर्कल। तो इसका मतलब रेडियस जो हो जाएगा M V by Q B, M V by Q B, और इसका जो वैल्यू है वो चार सेंटीमीटर है, चार गुना दस का power minus two. Mass of proton पता ही है, वेलोसिटी पता ही है, क्यू पता है प्रोटॉन का कितना चार्ज होता है, तो मैग्नेटिक फील्ड हम पता कर लेंगे। जैसे मैग्नेटिक फील्ड पता किए, उस मैग्नेटिक फील्ड को बच्चों यहाँ पर पुट कर दो। जैसे मैग्नेटिक फील्ड को यहाँ पर पुट करोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो पता लग ही जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में बहुत अच्छे से आ गया होगा। बच्चों मैं थोड़ा सा स्पीड चल रहा हूँ, मैं जानता हूँ कि स्लो नहीं चल सकता, समय नहीं है स्लो चलने का, क्या करूँ, बहुत स्लो अब नहीं चल सकता। अभी तो ये है कि बस करवा दो, रुको मत, करवा दो बस। मैं कर भी वही रहा हूँ, बस करवा देता हूँ, ताकि एक भी इतना बैकअप दे देता हूँ, इतना हम प्लान भी तैयार रखे हुए हैं कि आपको स्कोर डाउन नहीं होने देंगे, चाहे कुछ भी हो जाए स्कोर तुम्हारा डाउन तो होने नहीं देंगे। ये jhasir का वादा है, कभी स्कोर डाउन नहीं होने देंगे। बस तुम देखते जाओ, मस्ती में पढ़ते जाओ। मैं थोड़ा सा आज तेज पढ़ा रहा हूँ, मजबूरी है, तेज नहीं पढ़ाऊंगा काम नहीं चलेगा। चलो देखो यहाँ पर कह रहा है कि charge particle enters into a gravity free space occupied by electric field and magnetic field and it comes out without any change in velocity. मतलब ये कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा है तो कौन सा संभव होगा? तो पहला ऑप्शन है E equal to zero and B not equal to zero. Yes, ये भी संभव है कि B नहीं जीरो के बराबर हो और इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो के बराबर हो, तो ये कब संभव होगा बच्चों? जब बी और वी का डायरेक्शन सेम हो जाए। ये केस नंबर वन याद करो, केस नंबर वन, बी भी है वी भी है, लेकिन दोनों के बीच का एंगल जीरो डिग्री है, तो ये कांस्टेंट स्पीड से चलता जाएगा। तो मैं कहूंगा इसका ऑप्शन ए नंबर भी ठीक है, यस ठीक है। दूसरा case E not equal to zero, B not equal to zero, लेकिन इस केस में भी संभव है। ये कब संभव है बच्चों? दूसरा नंबर केस अभी बनवाया था कि इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों पैरेलल हो जाए और चार्ज बॉडी इनिशियल स्पीड से इनिशियली जीरो से स्टार्ट हो, तो इस केस में मैं बताया था कि ये स्ट्रेट लाइन पाथ पर ही चल जाएगा क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड कुछ कर नहीं पाता, इसलिए बी पार्ट भी सही है। अब हम बात करेंगे E not equal to zero, B E equal to zero और B equal to zero, B equal to zero, तो भाई इलेक्ट्रिक फील्ड भी कुछ नहीं कर पाएगा, मैग्नेटिक फील्ड कुछ भी नहीं कर पाएगा, तो ये भी सही है। इसका मतलब सही जो इसका आंसर है वो डी पार्ट सही है। इसका मतलब इसका सही आंसर क्या है बच्चों? डी पार्ट। तो उम्मीद करता हूँ ये बात भी आपको समझ में अच्छे से आ गया है बच्चों। सामने स्क्रीन पर फिर से क्वेश्चन आ गया बच्चों, क्या charge particle is release from rest in, uh, in a region of steady and uniform electric and magnetic field which are parallel to each other. Electric field और मैग्नेटिक फील्ड दोनों पैरेलल है बच्चों, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों पैरेलल है, तो कौन सा पाथ होगा? और वो चल रहा है रेस्ट से, वो चल रहा है रेस्ट से, तो भाई क्या लिखोगे? वो तो स्ट्रेट लाइन पाथ होता है, अभी समझाया था, यस समझाया था बच्चों। अगला पॉइंट पे आओ, क्या नाम लिया मैंने? Force acting on the current carrying wire when placed in electric field. अब तुम जानते हो कि अगर एक करंट कैरिंग वायर है बच्चों, अगर एक करंट कैरिंग वायर है बच्चों, मान लो करंट ऐसे था, मान लो करंट था ही नहीं, अगर इस वायर में कोई करंट नहीं था तो इसमें कोई डिफ्लेक्शन नहीं हो रहा था। जैसे ही वायर में करंट हमने ऐसे भेजा था बच्चों, तो हमने देखा कि ये वायर ऐसे जम, ऐसे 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 हो गया, ये वायर था ऐसे हो गया था। और ये देखो इसमें ये करंट अगर मान लो नीचे डायरेक्शन में था तो था तो ऐसे ऐसे हो गया था, मतलब ये ऐसे हो गया था। तो मेरे दिमाग में आया आखिर ऐसा हुआ क्या? तो तुम जानते हो जब भी कोई current carrying wire magnetic field में भेजता हूँ तो एक मैग्नेटिक फोर्स लगता है उस वायर के ऊपर में, इसका वैल्यू होता है F equal to B I L sine theta, या फोर्स का वैल्यू बिल के बराबर। इस फोर्स का डायरेक्शन बताएंगे हम लोग I D L cross B से, I D L cross B से मैग्नेटिक फोर्स का डायरेक्शन पता लग जाता है। अब देखो यहाँ पर आई का मतलब I D L, I D L cross B, I D L cross B मतलब मैग्नेटिक फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा और इस वजह से इसके ऊपर में फोर्स लगा होगा। मान लो यहाँ पर करंट का डायरेक्शन नीचे की तरफ है तो मैं कहूँगा I D L cross B, I D L cross B इधर लगेगा मैग्नेटिक फोर्स। तो उम्मीद करता हूँ मैग्नेटिक फोर्स किधर लगेगा ये कौन बताएगा, आपको समझ में आ गया होगा। जवाब होगा I D L cross B और इसका वैल्यू कितना होगा बिल साइन थीटा।
आपको एक बहुत अच्छी बात समझा रहा हूँ, थोड़ा ध्यान दीजिए। यहाँ जो एल है ना वो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर होता है। हमें पूरे वायर में बस इस इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन को देखना होता है। और जैसे देखो यहाँ पर करंट कैरिंग वायर था, ये लूप है बस, ये लूप है बच्चों, बस ध्यान रखिएगा ये लूप है बस। अगर ये लूप है तो मैं ऐसे कह दिया कि भाई इसमें कितना होगा मैग्नेटिक फोर्स, तो क्या जवाब दोगे, बी आई और एल के बदले में ओनली टू आर, ये पाई आर मत ले देना। हमने क्या बोला, इनिशियल पॉइंट को फाइनल पॉइंट से जोड़ दो, कितने सेपरेशन हो रहे हैं, तो कहोगे आर और आर टू आर, ये पाई आर नहीं लेना है, इतना मैग्नेटिक फोर्स लग जाएगा। अच्छा, इस पर कितना मैग्नेटिक फोर्स होगा बच्चों, जीरो, बिकॉज एल वेक्टर कितना हो जाएगा, जीरो। जो इनिशियल पोजीशन फाइनल पोजीशन दोनों का एक है, इसलिए फोर्स कितना हो जाएगा बच्चों, जीरो। तो चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं हम। तो अब हम लोग बात करेंगे मैग्नेटिक फील्ड के ऊपर में कुछ कैलकुलेशंस की बात करेंगे। तो अब आपको देखो, सबसे पहले हमें बायोट सावर्ट लॉ से कई डेरिवेशन हमने किया होगा, देखिए उसमें से जितने भी कोर कॉन्सेप्ट हैं बस वही लिख रहा हूँ। एक करंट कैरिंग वायर है बच्चों, और एक करंट कैरिंग वायर से इतने डिस्टेंस पर, ए डिस्टेंस पर, इस पी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड पता करना होगा। तो इस फार्मूला को याद रखेंगे, mu naught times I upon four pi A sine alpha plus sine beta. बस इतना ही काम करना है अपने को। ये ध्यान दीजिएगा कि मैग्नेटिक फील्ड को कौन डिफाइन करेगा, I dl cross R, I dl cross R, I dl cross R, ये रहा आई डी एल और ये रहा आर, आई डी एल क्रॉस आर। तो इस तरीके से मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर हो जाएगा बच्चों। अब यहाँ पर देखो दो अलग-अलग स्पेशल केस होते हैं, इनफाइनाइट वायर और the end of long wire. तो ये इनफाइनाइट वायर है बच्चों। तो इनफाइनाइट वायर में क्या होता है सोच के देखिएगा कि अल्फा और बीटा का वैल्यू 90 डिग्री हो जाएगा। तो अल्फा और बीटा हो जाएगा 90 डिग्री, बिकॉज अल्फा भी 90 बीटा भी 90। तो मैं कह सकता हूँ मैग्नेटिक फील्ड जो हो जाएगा वो होगा mu naught times I upon four pi A Guna sine 91 sine 91 2। तो मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगा बच्चों mu naught times I upon four pi A. अब हम बात करेंगे at the end of long wire. ये देखिए आप, ये लॉन्ग वायर है मतलब इन्फाइनाइट वायर है, इससे थोड़े से एंड पे यहाँ बात करना चाह रहा है वो। तो अब यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, अल्फा का वैल्यू तो जीरो डिग्री हो जाएगा बच्चों, please check this alpha is zero degree, लेकिन जो बीटा होगा वो अनइन्फिनिटी हो जाएगा, मतलब 90 डिग्री हो जाएगा, बीटा का वैल्यू 90 डिग्री आ जाएगा बच्चों। तो हम कह सकते हैं इस केस में जो मैग्नेटिक फील्ड होगा, फॉर्मूला पुट कर देता हूँ, तो बी बराबर mu naught times I upon 4 pi A sine 0 0 sine 91, this data is at the end of long wire, कृपया इसको ध्यान रखें। फिर हम बात करेंगे बच्चों आर्क ऑफ वायर। हम बात क्या करेंगे, आर्क ऑफ वायर। तो आर्क ऑफ वायर जब देगा, करंट कैरिंग वायर आई है, और यहाँ पर पूछा जाएगा इस पी पॉइंट पर कितना होगा मैग्नेटिक फील्ड, तो बड़ी आसानी से हम कह सकते हैं बच्चों कि बी बराबर mu naught times I four pi R Guna theta. अब यहाँ पर थोड़े केस बना देता हूँ मैं, जैसे मैं कहता हूँ क्वार्टर रिंग है और क्वार्टर रिंग के इस जगह पे बस कुछ नहीं करना है, करंट कैरिंग वायर ऐसा था तो बस थीटा का वैल्यू पुट कर दीजिए pi by two, then magnetic field is mu naught times I by four pi R, theta का वैल्यू पाई बाई टू। कितना आंसर आएगा बच्चों, mu naught times I upon eight R. बड़ी आसानी से हम कह देंगे। अगर हम बात करेंगे हाफ सेमी सर्कुलर रिंग का, ऐसे करंट कैरिंग वायर था तो बस इसमें थीटा का वैल्यू क्या पुट करेंगे, 180 डिग्री। हम क्या कहने वाले हैं, मैग्नेटिक फील्ड जो सेंटर पे होगा वो होगा mu naught times I four pi R गुना पाई, पाई से पाई कट जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगा mu naught times I upon four R. अगर रिंग के सेंटर पे हम बात करें, थीटा का वैल्यू टू पाई पुट कर दीजिए तो mu naught times I upon two R हो जाएगा बच्चों। हमें एक दो एग्जाम्पल्स, हमें एक दो डेरिवेशन इसके और समझना होगा। एक करंट कैरिंग वायर है ऐसे, और हमसे पूछा जाता है कि करंट कैरिंग वायर लूप है, इससे एक्सियल लाइन पे, मतलब यहाँ पर इस पी पॉइंट पर जो कि एक्स डिस्टेंस पर था, कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा। तो फॉर्मूला को याद करिएगा, mu naught times I R square by two, R square plus X square का पावर थ्री बाई टू, जहाँ एन क्या है, नंबर ऑफ टर्न्स। मान लीजिए N, N is number of turns per unit length and capital N, capital N is number of turns. तो भाई हमें मान लो इसमें बहुत सारे टर्न दिख रहा है, तो मैं इसके बदले में यहाँ पर बस लगा देता हूँ नंबर ऑफ टर्न्स का formula, number of turns per unit length Guna length. N is क्या, what is N, number of turns, what number of turns per unit length, और ये क्या है, नंबर ऑफ टर्न्स बस। अब जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पर आता है सोलेनॉइड की बात करते हैं, ये सोलेनॉइड है, आ, इसमें पूछा जाएगा कि बताइए इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा। ये एंगल अल्फा है और ये बीटा एंगल है, तो आप इस फॉर्मूला को जरूर याद रखिएगा, mu naught times N I by two sine alpha plus sine beta. अगर यहाँ पर बात उठता है लॉन्ग सोलेनॉइड का, तो अल्फा और बीटा का वैल्यू 90 डिग्री हो जाएगा लॉन्ग सोलेनॉइड के केस में, तो बस ये हो जाएगा mu naught times N I by two Guna two mu naught times N I. फिर हम बात करेंगे पॉलीगन टाइप की प्रॉब्लम जब आएगा तो क्या करेंगे, आप जानते हो कि ये होता है पाई बाय एन, ये होता है पाई बाय एन, तो अगर पॉलीगन आ जाएगा तो लिख देंगे mu naught times I upon two pi R tan pi by N, इस जगह पर मैग्नेटिक फील्ड निकल जाएगा।
अगर मुझे एक साइड से पूछ रहा है तो ये होगा और एन साइड से पूछेगा तो एन से गुना कर देंगे। अब यहाँ पर देखो बहुत सुंदर प्यारा प्यारा क्वेश्चन आ रहा है, आपको बहुत अच्छे से समझना होगा। करंट कैरिंग वायर ऐसे था और इस तरीके से इन्फानाइट से आ रहा था बच्चों, ध्यान रखिएगा इन्फानाइट से आ रहा है और हमसे पूछ रहा है कि यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा। ऐसे केस में हमें करना क्या होता है जरा उसको समझो। इसको दो तीन पार्ट्स में तोड़ दीजिए, वन टू थ्री, वन टू थ्री। पहले इस पार्ट का मैग्नेटिक फील्ड क्या लिखेंगे तो कहोगे जीरो। क्यों जीरो? बिकॉज यही आइडियल है और यही आर है, आइडियल क्रॉस आर जीरो हो जाएगा, एक ही लाइन पे आ रहा है। तो मुझे मैं कहता हूँ कि मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन बताता है आइडियल क्रॉस आर, और यही है आइडियल और यही है आर, तो मैग्नेटिक फील्ड इसकी वजह से हो जाएगा जीरो। ऐसे ही थर्ड की पार्ट की मैग्नेटिक फील्ड भी हो जाएगा बच्चों जीरो। लेकिन अगर हम सेकेंड पार्ट की बात करें, यहाँ के मैग्नेटिक फील्ड की बात करें बच्चों, तो क्या जवाब दोगे? अभी अभी मैंने फॉर्मूला बताया था, mu naught times I upon four pi R गुना कितना एंगल है यहाँ पर बच्चे बताओ, यहाँ पर पता करने के लिए बोल रहा है तो एंगल तो एक सौ अस्सी डिग्री दिख रहा है मुझे, तो आंसर जो आएगा नेट जो होगा value mu naught times I upon four pi R. लेकिन थोड़ा ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, और ये four R, four pi R नहीं फोर आर, लेकिन थोड़ा ध्यान दीजिएगा यहाँ पर इसका डायरेक्शन किधर होगा। यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड पता करना, इन दोनों का तो जीरो ही था, इसका जो मैग्नेटिक फील्ड होगा होगा I D L cross R, I D L cross R मतलब अंदर की तरफ, मतलब ये माइनस के लगा देंगे हम लोग यहाँ पर। तो ये हो गया मैग्नेटिक फील्ड इसकी वजह से। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में अच्छे से आ रहा होगा बच्चों। फिर हम देखते हैं थोड़ा सा और टॉपिक आगे बढ़ाओ। यहाँ पर देखो, यहाँ पर अच्छा केस है, यहाँ पर भी तीन पार्ट्स में इसको तोड़ दीजिए। ये बी वन है, ये बी टू है और मेरे बच्चे ये बी थ्री है। हमें इस ओ पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड पता करने के लिए बोला है बच्चों। तो पहली बात तो बी वन का अगर हम बात करें तो बी वन का वैल्यू बच्चों जीरो हो जाएगा। जैसे कि आप जानते हो कि बी वन जीरो हो जाएगा। अगर बच्चों हम बी टू की बात करें तो आपका जवाब होगा कि बी टू में क्या होगा, mu naught times I upon four pi R Guna three pi by two. भाई अगर हम बात करें यहाँ से यहाँ तक कितना एंगल हो जाएगा बच्चों, तो थ्री पाई बाई टू, तो पाई से पाई कट जाएगा, mu naught times I upon eight R, three mu naught times I upon eight R. अच्छा इसका डायरेक्शन क्या होगा, हमें इस जगह पे निकालना है बच्चों। डायरेक्शन क्या होगा, I D L cross R, I D L cross R मतलब अंदर की तरफ, मतलब अंदर की तरफ, मतलब ये के कैप माइनस में के कैप लेकिन अगर मैं इस पार्ट की बात करूं, बी थ्री पार्ट की बात करूं, तो कहोगे सर बी थ्री जो हो गया वो इनफाइनाइट वायर, देखो ये है तो इनफाइनाइट वायर ही ना बच्चों, तो इनफाइनाइट वायर के एक एंड पे हमें क्वेश्चन में इनफाइनाइट वायर देख दे रखा है, इनफाइनाइट वायर के एक एंड पे बात हो रही है, तो आपको याद करवा दूं, मैं थोड़ा सा पीछे ले जाता हूं, आप चेक कर सकते हो। इनफाइनाइट वायर के एक एंड, इनफाइनाइट वायर के एक एंड, देखो ध्यान से ये वाला डायग्राम, इनफाइनाइट वायर के एक एंड पे मैग्नेटिक फील्ड कितना था, mu naught times I upon four pi A. तो बस इसको यूज कर दीजिए यहाँ पर। इनफाइनाइट वायर के एक एंड पे मैग्नेटिक फील्ड हो जाता है mu naught times I upon four pi A, A क्या है, आर। अब यहाँ पर डायरेक्शन देख लो, I D L cross R, I D L cross R, R ऐसे क्यों, देखो इस, ये इसके लॉन्ग पाथ करने के लिए बोला है इस पे पॉइंट पे, I D L की तरफ हाथ रखो और आर की तरफ मोड़ दो, इधर डायरेक्शन हो गया। तो इसका भी हो गया माइनस के, ये भी माइनस के है और ये भी माइनस के है, दोनों ऐड हो जाएगा। तो बी नेट क्या हो जाएगा, B two plus B three का वेक्टर सम। बस बस सॉल्व कर दिए इसको। हम आगे बढ़ते हैं बच्चों, यहाँ पर देखो और समझो क्या होगा चर्चा। तो चर्चा ये होगा कि ये ऐसे करंट गया था, यूं निकल गया। अब भाई इसको हम ऐसे सोचते हैं कि मान लो ये इन्फिनाइट वायर था, वह तो दे तो रखा था इन्फिनाइट वायर जैसा ही, तो भाई इसमें करंट आई जा गया था और यही करंट ऐसे घूम के आ गया था। तो मैं ऐसा क्यों नहीं सोचता हूँ कि दो पार्ट्स में इसको तोड़ दिया जाए। मैं सेमी इन्फिनाइट लेने की बजाय, सेमी इन्फिनाइट लेने की बजाय दो पार्ट्स में तोड़ देता हूँ। एक तो हो गया इन्फिनाइट वाला और एक हो गया इसके वाला। इन्फिनाइट वाले की बात करेंगे तो हम क्या कहेंगे, mu naught times I upon two pi, two pi R, two pi R, because infinite wire में है। अच्छा, इसका डायरेक्शन क्या होगा मैग्नेटिक फील्ड का, आइडियल क्रॉस आर बाहर की तरफ, तो ये के कैप बाहर की तरफ है बच्चों। लेकिन बी टू की अगर हम बात करें तो करंट ऐसे जा रहा है बच्चों, I D L cross R, I D L cross R बाहर की तरफ। इसका जो वैल्यू होगा पहले वो बताओ क्या होगा। इसका जो वैल्यू होगा वो होगा mu naught times I upon four pi R Guna to पाई, पाई से पाई कट जाएगा, दो से दो कट जाएगा, तो बी टू का वैल्यू होगा mu naught times I upon two R, और इसका डायरेक्शन हो गया बाहर की तरफ के, तो दोनों ऐड हो जाएगा, B one plus B two दोनों ऐड हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में अब अच्छे से आने लगा है बच्चों। अगर हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, यहाँ देखिए तो हम कहेंगे कि यहाँ से करंट यूँ गया था, इन्फिनाइट वायर है और यूँ निकल जा रहा है करंट, तो इसकी वजह से तो जीरो हो जाएगा बच्चों।
इसकी वजह से भी तो जीरो हो जाएगा बच्चों। क्यों? क्योंकि जब इस जगह पे हमें मैग्नेटिक फील्ड पता करना है तो आइडियल क्रॉस आर हो नहीं सकता, आइडियल क्रॉस आर हो नहीं सकता, आइडियल क्रॉस आर हो नहीं सकता, इन दोनों का तो वैसे ही जीरो कर दीजिए आप। तो भाई अब जो भी है बस इसका है, तो इसका मैग्नेटिक फील्ड होगा कितना बच्चों? तो आपका जवाब होगा mu naught times I, mu naught I times I upon four pi R into three pi by two, because ये पूरे नब्बे डिग्री एंगल दे रखा है मैं क्वेश्चन में, ये पूरे एंगल थ्री पाई बाई टू है, पाई से पाई चला जाएगा बच्चों, तो मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगा three mu naught times I by eight R. उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। और इसका डायरेक्शन हो गया आइडियल क्रॉस आर अंदर की तरफ, आइडियल क्रॉस आर अंदर की तरफ, मतलब माइनस के क्या हो जाएगा बच्चों। हम फिर बात करेंगे बच्चों आपसे। यहाँ पर केस देखो, अच्छा केस है, बढ़िया केस है, मस्त केस है, ये एंगल थीटा दे रखा है, तो पहले तो इसकी वजह से ज़ीरो, इसकी वजह से ज़ीरो, इसकी वजह से भी ज़ीरो, और इसकी वजह से भी ज़ीरो। क्यों भाई ज़ीरो क्यों? बिकॉज आइडियल क्रॉस आर हो नहीं सकता, मुझे यहाँ पर पता करना था ओ पॉइंट पे। तो जो मैग्नेटिक फील्ड होगा बस इसकी वजह से होगा, इसकी वजह से होगा और इसकी वजह से होगा। तो भाई पहले मुझे बी वन बताओ क्या होगा। तुम कहोगे बी वन का जो वैल्यू होगा सर वो होगा म्यू नॉट टाइम्स आई, ये करंट तो आ ही जा रहा था ना बच्चों, आई आई यूं एच निकल गया था, mu naught times I upon four pi R, क्या लिखोगे थ्री आर, क्योंकि इस आर का जो रेडियस होगा R R R three R into theta, बस एंगल तो थीटा ही है ना बच्चों। अगर हम बी टू की बात करें बच्चों तो mu naught times I four pi two R, और बी थ्री की बात करें बच्चों, बी थ्री की बात करें बच्चों तो mu naught times I four pi R, इसमें भी थीटा और इसमें भी थीटा। अब जो बात मैं बोलने जा रहा हूं उसको सुनो। इसकी डायरेक्शन अगर हम बात करें तो आइडियल क्रॉस आर अंदर की तरफ माइनस के क्या, इसकी बात करें तो आइडियल क्रॉस आर, क्योंकि आर इधर है, आइडियल क्रॉस आर बाहर की तरफ, और इसकी बात करें तो आइडियल क्रॉस आर अंदर की तरफ। बस हम क्या बोलने वाले हैं, ये दोनों ऐड होगा, इसमें से घट जाएगा। तो उम्मीद करता हूं यह बात आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया, क्योंकि इसका तो होना नहीं, इसका तो होना नहीं, इसका तो होना नहीं, इसका तो होना नहीं। क्यों नहीं होना है? क्योंकि आइडियल क्रॉस होने आर हो नहीं सकता, क्योंकि आइडियल और आर एक ही लाइन पे है, आर वाला लाइन यही है और आइडियल वाला लाइन यही है, इसलिए इन सबका नहीं हुआ था। नेक्स्ट देखो, अब यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन देता है बच्चों की करंट ऐसे जा रहा था और यू सिमेट्रिकली निकल गया। अब ध्यान दीजिए, हमें सेंटर में पूछता है, तो कभी भी क्वेश्चन में ना सिमेट्रिकल क्वेश्चन आएगा। अब देखो करंट गया होगा तो ये अगर आर है, ये आर है, तो इधर टू आर, इधर टू आर, तो करंट भी बटा होगा सिमेट्रिकल। तो याद रखना कभी भी अगर सिमेट्री दिखाई दे रहा है ना बच्चों, तो सिमेट्री वाले केस में मैग्नेटिक फील्ड सेंटर पे जीरो होता है, मैग्नेटिक फील्ड सेंटर पे जीरो होता है अगर सिमेट्री बन गया तो। अगर सिमेट्री बन गया तो मैग्नेटिक फील्ड सेंटर पे कितना हो जाएगा, जीरो। जैसे यहाँ देखो, यहाँ पर भी ऐसे करंट आया था, ऐसे निकल गया, तो एंगल थीटा पर डिपेंड नहीं करता है, यहाँ पे सिमेट्री बनेगा तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कितना हो जाएगा, जीरो। अब यहाँ पर कई बार क्या होगा ना, थीटा का वैल्यू नब्बे दे देगा, कुछ दे देगा, थीटा पर डिपेंड करता नहीं है, सीधा सीधा बात कर लेना, या एंगल चाहे कुछ भी दे देगा, नेट मैग्नेटिक फील्ड जीरो कर देना, बात खत्म। अब यहाँ पर देखो सिमेट्री बन रहा है, करंट ऐसे गया था और यूँ निकला था, एक सौ बीस, एक सौ बीस, एक सौ बीस, तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड पूछ रहा था, तो फिर से कह दोगे ज़ीरो। ऐसे ही बच्चे बताओ, करंट यूँ गया था और यूँ निकल गया था, सिमेट्रिकली यहाँ पर पूछ रहा है कि इस पर जगह बताओ मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, तो फिर से तुम कह दोगे ज़ीरो। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में अच्छे से आने लगा है बच्चों। ऐसी बात हम लोग करेंगे। यहाँ पर देखो बहुत प्यारा क्वेश्चन है, इसको जरूर ट्राई लो, जरूर ट्राई लो बच्चों, और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, मैं हल्का सा हिंट कर देता हूँ। तो पहली बात तो मैं तुम्हें बता दूँ कि इसको कई पार्ट्स में तोड़ दीजिए। ये बी वन है, ये बी टू है, ये बी थ्री है और ये बी फोर है। बी वन की वजह से ज़ीरो क्योंकि इस जगह पे निकालना था मैग्नेटिक फील्ड, बी थ्री की वजह से ज़ीरो क्योंकि इस जगह पे निकालना था magnetic field, ideal cross R हो नहीं सकता। जो होना है बस बी टू की वजह से होना है और जो होना है बस बी फोर की वजह से होना है। अब बी टू जो है वो इन्फानाइट वायर का एक एंड है। बी टू के लिए ये जो ओ पॉइंट है, इसके लिए जो ओ पॉइंट है वो इन्फानाइट वायर का एक एंड है। तो इन्फानाइट वायर के एक एंड का फार्मूला क्या होता है आपको याद होगा, mu naught I by four pi R into sine alpha plus sine beta. तो बस इतना ही होते थे, साइन नाइन्टी वन साइन जीरो जीरो। तो अब इससे आगे तुम स्टेप लेना, इसके आगे तुम स्टेप लेना, आर के बदले में डी लगा देना, ठीक है। तो तुम क्या कहने वाले हो बता ही देता हूँ, mu naught times I upon क्या लिखोगे, फोर पाई डी, और इसका जो डायरेक्शन होगा वो देख लो एक बार, आइडियल क्रॉस आर अंदर की तरफ माइनस के कैप। और अगर हम बात करें बी फोर का, तो ज़रा सोचो इसमें भी तो वही कहानी होगा, इन्फानाइट वायर का एक एंड है वो, तो mu naught times by four pi D, और इसका डायरेक्शन क्या होगा देखो, आइडियल I D L cross R, I D L cross R अंदर की तरफ, दोनों ऐड हो जाएगा बच्चों, ये दोनों ऐड होगा तो 2 times mu naught I by four pi D, मतलब क्या लिख दोगे, mu naught I by two pi D minus K cap, mu naught I by two pi D minus K cap, ये रहा ऑप्शन बच्चों। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में बहुत अच्छे से आ गया होगा। तो अगर बच-, अगर बच्चे अगर आपको बहुत अच्छा लग रहा है तो वीडियो को शेयर तो मांगता है ना यार, वीडियो को शेयर किया करो। मैं लास्ट लेक्चर में भी कहा था वीडियो को शेयर किया करो, क्योंकि मैं जानता हूँ कि 5 तारीख के बाद तो आप शेयर ही शेयर करो, क्योंकि आपके हर क्वेश्चन जो भी मैं करवा रहा हूँ एग्जैक्टली पूछने जा रहे हो वही क्वेश्चन, तो तब तो और शेयर करोगे। तो लेकिन मैं चाहता हूँ अभी शेयर कर दोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक हमारा वीडियो पहुँच सकता है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं बच्चों। हम नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, Faraday law of electromagnetic induction. देखो फैराडे साहब ने क्या-क्या बातें किया था। फैराडे कहता है कि when there is a change in the magnetic flux, a current exists in the loop in such a direction that is try to oppose the cause which has produced it. तो इसने कहा कि भाई जब जब हम मैग्नेटिक फ्लक्स में बदलाव करते हैं, आप जानते हो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है, बी ए कॉस थीटा, यही होता है मैग्नेटिक फ्लक्स। तो जब जब मैग्नेटिक फ्लक्स में बदलाव हुआ, चाहे जैसे भी हुआ हो, मैग्नेटिक फील्ड की वजह से हुआ हो, एरिया की वजह से हुआ हो कि थीटा की वजह से हुआ है, किसी भी वजह से अगर मैग्नेटिक फील्ड में बदलाव हुआ या एरिया में हुआ या थीटा में हुआ, तो हुआ तो अल्टीमेटली मैग्नेटिक फ्लक्स में बदलाव। तो जब जब मैग्नेटिक फ्लक्स में बदलाव आएगा तो इस लूप में ऑटोमेटिकली एक करंट डेवलप करेगा, इसका नाम होगा इंड्यूस करंट। और एक बात मैं आपको बताता हूँ कि ये फैराडे का लॉ था, पहला लॉ था। और फैराडे का दूसरा लॉ क्या कहता है कि जब जब, अ, मैग्नेटिक फ्लक्स में बदलाव आएगा तो करंट एग्जिस्ट करेगा लूप में, और करंट कुछ इस प्रकार फ्लो करेगा, इस प्रकार चलेगा कि जिसने इसको पैदा किया है ये उसी को मारने के चक्कर में लग गया। फिर से सुनना, जिसने इसको पैदा किया है ये उसी को खा जाएगा। तो हम जैसे देखो यहाँ पर तुम्हें समझा रहा हूँ, अब यहाँ पर देखो एक लूप है, यहाँ मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ा दिया, तो देखो ध्यान से, मैग्नेटिक फील्ड बढ़ा तो मैग्नेटिक फील्ड किधर बढ़ा, अंदर बढ़ा कि बाहर बढ़ा? अंदर बढ़ रहा है। तो अंदर अगर मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रहा है तो मैग्नेटिक फ्लक्स अंदर बढ़ रहा है, तो बढ़ने नहीं देंगे, सुनिएगा ध्यान से, बढ़ने नहीं देंगे। तो करंट कुछ ऐसे फ्लो करेंगे कि अंदर मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रहा है तो हम अंदर के मैग्नेटिक फील्ड को कमजोर करने लगेंगे। तो ये कैसे कमजोर होगा, तो जब ये बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड लगाएगा तो करंट कुछ ऐसे फ्लो करेगा कि मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ हो जाए। करंट अगर ऐसे फ्लो करेगा तो मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ होगा, तो हम कह सकते हैं कि करंट इस डायरेक्शन में मूव करेगा, इसका नाम होगा एंटी, एंटी क्लॉकवाइज।
अब यहाँ पर देखो मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ है और मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रहा है, तो भाई मैग्नेटिक फ्लक्स क्यों बदल गया? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ बढ़े जा रहा है। तो अगर मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ बढ़ रहा है तो बढ़ने नहीं देंगे, बढ़ने नहीं देंगे तो भैया क्या करेंगे सोचो। अगर बढ़ने नहीं देंगे तो फिर क्या करेंगे? तो बढ़ने नहीं देंगे तो मतलब घटाएंगे। कैसे घटाएंगे? अंदर लगा करके। अंदर अगर मैग्नेटिक फील्ड लगा देंगे तो बाहर वाला मैग्नेटिक फील्ड को ऑलरेडी कैंसिल आउट कर देगा, तो करंट कुछ ऐसे फ्लो करेगा, ऐसे फ्लो करेगा कि अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड बढ़ जाए बच्चों। यही पर हम चर्चा करेंगे। एक करंट कैरिंग वायर है। अब इस करंट कैरिंग वायर में क्या हुआ, जरा ध्यान देना। मैंने करंट को ग्रोथ करवा दिया। तुम तो जानते हो करंट कैरिंग वायर होगा तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है यार, यहाँ मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ है, यहाँ मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है। तो यहाँ मैग्नेटिक फील्ड्स जो हैं वो अंदर की तरफ है बच्चों, तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है, करंट बढ़ रहा है मतलब मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ बढ़ रहा है, तो अंदर की तरफ बढ़ रहा है मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स अंदर की तरफ बढ़ रहा है, तो बढ़ने नहीं देंगे तो क्या करेंगे, बाहर लगाएंगे मैग्नेटिक फील्ड, तो मतलब करंट उल्टा चलेगा, ऐसे चलेगा, यूँ करंट ऐसे जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड बाहर लगेगा। ये मैग्नेटिक फील्ड अंदर वाला मैग्नेटिक फील्ड को कैंसिल आउट करने की कोशिश करेगा। तो इस प्रकार से हम करंट का डायरेक्शन दिखाएंगे इस केस में एंटी क्लॉकवाइज सेंस में। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में चीज़ें आ गया है। एक और केस मैं करवाता हूँ, थोड़ा ध्यान देना। इस तरह के क्वेश्चन हमारे एग्जाम में पूछ लिया जाता है। कहेगा कि टेबल है, इस टेबल पे बच्चों एक लूप रखा हुआ है और यहाँ एक बार मैग्नेट है, ठीक है, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। अब देखो बार मैग्नेट इस तरफ मूव कर रहा है वी वेलोसिटी से, तो बताओ इसमें अगर ऊपर के व्यू से देखोगे तो करंट किधर हो जाएगा? तुम जवाब, जवाब क्या दोगे कि सर ऐसा होने वाला है इसमें कि you know magnetic field ऐसे निकलता है नॉर्थ से साउथ की तरफ। तो जैसे जैसे बच्चा हो, ये आप देखो ध्यान से, जैसे जैसे ये नीचे आएगा तो इस तरफ मैग्नेटिक फील्ड बढ़ते जाएगा, मतलब नीचे की तरफ मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रहा है, नीचे की तरफ मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ रहा है, तो बढ़ने नहीं देंगे तो करंट कुछ ऐसे फ्लो करेंगे कि नीचे बढ़ रहा है तो बढ़ने नहीं देंगे, मतलब ऊपर लगा देंगे। तो ऐसे करंट अगर चलेगा तो मैग्नेटिक फील्ड ऊपर की तरफ हो जाएगा, और करंट ऐसे चलेगा तो मैग्नेटिक फील्ड ऊपर की तरफ हो जाएगा और हम कह देंगे कि इस प्रकार से करंट आएगा। तो यहाँ पर करंट का डायरेक्शन क्या होगा बच्चों, ऊपर से अगर देखें तो, यहाँ से देखें तो हमें लग रहा है कि ये एंटी क्लॉकवाइज है, और नीचे देखेंगे तो क्या दिखाई देगा, क्लॉकवाइज है। फैराडे का तीसरा लॉ को हम लोग कहते हैं लेंज लॉ। लेंज लॉ क्या कहता है बच्चों कि जब भी मैग्नेटिक फ्लक्स में बदलाव आता है तो एक करंट एग्जिस्ट करता है, और उस करंट का जो वैल्यू, उस करंट का जो वैल्यू होता है, अच्छा करंट एग्जिस्ट करता है और जिस वजह से यहाँ पर एक इंड्यूस ईएमएफ डेवलप करता है। This induce EMF is equal to minus में d phi by d. अब ये बी क्या हुआ, ये फाई क्या हुआ, मैग्नेटिक फ्लक्स। अब जैसे आपके सामने एक छोटा सा प्यारा सा क्वेश्चन लाया, मैंने कहा एक मैग्नेटिक फील्ड है, इस लूप का रेसिस्टेंस आर है, स्मॉल आर है, और इसका रेडियस आर है। तो मैंने पूछा कि बताओ अगर यहाँ पर मुझे मैग्नेटिक फील्ड इतना दे रखा है तो करंट दो सेकंड पर कितना होगा। बड़ी आसानी से हम बता सकते हैं बच्चों कैसे, सुनते जाना। पहले मैग्नेटिक फ्लक्स निकाल देंगे, तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है, B B naught T square plus two T into area. Area क्या लिखेंगे, पाई आर स्क्वायर। अब हमें करना क्या है, इंड्यूस ईएमएफ निकालने के लिए बच्चों, इंड्यूस ईएमएफ निकालने के लिए इसका मैग्नीट्यूड निकालने के लिए d phi by d t करना होगा। तो हम लिख देंगे B naught pi r square, इसका डिफरेंशिएशन टू टी, इसका डिफरेंशिएशन टू। कितने समय पे बात करने के लिए बोला है, दो समय पे, तो दो दूनी चार दो छः, six B naught pi r square is induce EMF magnitude wise. तो करंट कितना डेवलप करेगा, इंड्यूस ईएमएफ का मैग्नीट्यूड बाय रेसिस्टेंस। तो रेसिस्टेंस कितना है, small r. Your answer is six B naught pi r square by small r. यही करंट हो जाएगा एट टाइम दो सेकेंड। तो इस वैरायटी के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, कुछ जरूरी नहीं है कि डाटा यही होगा, लेकिन इस कैटेगरी के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। चलो बच्चों फिर आगे बढ़ते हैं बच्चों, फिर और अच्छे से एंजॉय करते हैं। अब यहाँ पर बोला गया कि भाई चार्ज दे रखा है और चार्ज फ्लोन पूछा जाएगा एट टाइम टी। अब देखो चार्ज फ्लोन का एक स्पेशल तरीका बताता हूँ, डेल्टा फाई बाय आर। तो हम क्या करेंगे, पहले फ्लक्स निकालेंगे। फ्लक्स कितना हो जाएगा, बी ए कॉस थीटा या बी ए, तो B naught pi r square T square plus T cube. और हमसे बोला कि टी नॉट समय पे बताओ कितना चार्ज फ्लो करेगा, तब आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। बताइए एट टाइम बराबर जीरो सेकेंड कितना फ्लक्स होगा, जीरो। एट टाइम बराबर टी सेकेंड, टी नॉट समय फ्लक्स कितना हो जाएगा, B naught pi r square T naught का स्क्वायर प्लस टी नॉट का पावर थ्री। बस चेंज इन फ्लक्स निकल गया और रेसिस्टेंस पता है, तो चार्ज फ्लोन जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा बच्चों, चार्ज फ्लोन हो जाएगा B naught pi r square T naught का पावर टू, टी नॉट का पावर तीन बाय रेसिस्टेंस आर।
तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में बहुत अच्छे से आने लगा होगा बच्चों। आगे बढ़ता हूँ। अब यहाँ पर मुझे क्वेश्चन में इस प्रकार दिया हुआ है कि यहाँ मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ, बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड है और इसका, इस वायर का रेसिस्टेंस 5 ओम है, इसका एरिया ऑफ सेक्शन 2 मीटर स्क्वायर है और जो मैग्नेटिक फील्ड है वो 10 टेस्ला पर सेकेंड से कम हो रहा है। तो अब जैसे कि जानते हो आप कि मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है बच्चों, बी ए। तो मैं अगर इंड्यूस ई एम एफ की बात करूंगा तो ज़रूर कहूँगा इसमें अलग-अलग केस बन सकते हैं। D phi by D T करें तो अगर मान लीजिए हमारा मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है तो हम ऐसे लिख सकते हैं A D B by D T. कई बार ऐसा भी हो सकता है कि मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट होकर के एरिया चेंज हो रहा होगा तो फिर लिखेंगे बी गुना D A by D T. यहाँ पर एक काम कर लेते हैं, यहाँ पर यही दे रखा है कि मैग्नेटिक फील्ड 10 टेस्ला पर सेकेंड से कम हो रहा है तो हम लिख देंगे इसका एरिया दे रखा है 2 और वो कम कितना हो रहा था 10 टेस्ला पर सेकेंड, मतलब ई एम एफ हो जाएगा 20 वोल्ट। तो बताएं हमें कितना करंट डेवलप करेगा बच्चों induce E M F by resistance. तो 20 बाई 5 मतलब 4 एम्पियर। कई बार ऐसा क्वेश्चन भी यहाँ पर दिया जा सकता है कि पहले से यहाँ एक बैटरी लगा देगा और कहेगा बैटरी भी 30 वोल्ट का था या 20 वोल्ट का था, अब बताओ क्या होगा। तो नेट निकाल देना हो जाएगा, पहले इंड्यूस ई एम एफ निकाल देना और फिर इस वोल्टेज में नेट निकाल देना, आंसर निकल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये बातें भी समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर देखो क्या कह रहा है कि find charge flown when loop is rotated by 180 degree. अब जैसे देखो ये लूप ऐसे से ऐसे घूमेगा, ऐसे से ऐसे घूमेगा, तो क्या होगा, फ्लक्स जो हो जाएगा वो हो जाएगा टू बी ए। ये बात तो तुम समझ ही रहे हो, फ्लक्स कितना हो जाएगा टू बी ए, बी मतलब बी नॉट ए। तो फ्लक्स अगर इतना हो जाएगा बच्चों तो चार्ज फ्लोन पूछ रहा था, तो चार्ज फ्लोन क्या लिखोगे आप, two B naught area, area क्या लिखेंगे आप, pi R square by resistance. बड़ी आसानी से हम बता देंगे कि चार्ज कितना फ्लो करेगा। उम्मीद करता हूं आप बहुत अच्छे से समझ पा रहे हो बच्चों। तो हम लोग अब डिस्कस करेंगे मोशनल ई एम एफ। तो आइए चर्चा करेंगे मोशनल ई एम एफ के ऊपर में बच्चों। यानी मोशनल ई एम एफ है क्या, जरा समझो। मैं इमोशनल ई एम एफ की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं मोशनल ई एम एफ की बात कर रहा हूँ। अब होता क्या है जरा समझो, एक मैग्नेटिक फील्ड है, इस मैग्नेटिक फील्ड में एक रॉड को मूव करवा रहा हूँ, ध्यान देना, इस मैग्नेटिक फील्ड में एक रॉड को मूव करा रहा हूँ। अब सोच के देखिए कि अगर ये रॉड मूव करेगा तो इस रॉड के अंदर में पॉजिटिव चार्ज भी होगा और इस रॉड के अंदर में, थोड़ा दूसरा पेन ले लेता हूं मैं, इस रॉड के अंदर में बच्चा पॉजिटिव चार्ज भी होगा और इस रॉड के अंदर में नेगेटिव चार्ज भी होगा बच्चों। आप तो जानते हो कि जैसे ही चार्ज, जैसे ही ये रॉड इधर मूव करेगा तो पॉजिटिव चार्ज भी इधर मूव करेगा और नेगेटिव चार्ज भी इधर मूव कर रहा होगा रॉड के रिस्पेक्ट में। तो आप जानते हो कि पॉजिटिव चार्ज अगर इधर मूव करेगा तो F जो होता है वो होता है Q into V cross B। तो इस पर लगने वाले जो फोर्स हो जाएंगे, Q पे लगने वाले जो फोर्स हो जाएंगे वो हो जाएंगे V cross B। तो V cross B इस तरफ एक मैग्नेटिक फोर्स लग जाएगा बच्चों, और ये पॉजिटिव चार्ज को इधर ड्रिफ्ट करना स्टार्ट करेगा। ठीक है, ऐसी कहानी जरा समझिएगा। फिर क्या होगा कि ये नेगेटिव चार्ज बिल्कुल पॉजिटिव चार्ज के उल्टा फोर्स लगेगा, तो ये मैग्नेटिक फोर्स इस नेगेटिव चार्ज पर नीचे फोर्स लगाएगा, जिससे कि नेगेटिव चार्ज नीचे जाने लगेगा। अब आप जानते हो कि ये सारे पॉजिटिव चार्ज ऊपर चलने लगे और ये सारे नेगेटिव चार्ज मेरे बच्चे नीचे जाने लगे, तो जरा सोचिए क्या हरकतें होना स्टार्ट हो रहा है। अब होगा क्या, ये सारे मान लीजिए दो चार पांच पॉजिटिव चार्ज यहाँ आ गया और दो चार पांच नेगेटिव चार्ज यहाँ हो गया, जिस वजह से यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड का सेटअप हो गया बच्चों, यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड का सेटअप हो गया। अब तो खेल अब शुरू हुआ है। खेल ये क्या शुरू हुआ कि इस पर इलेक्ट्रिक फील्ड का जैसे ही सेटअप हुआ बच्चों, जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड का सेटअप हुआ तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स नीचे लगने लगा, मैग्नेटिक फोर्स ऊपर लगने लगा। अभी क्या है, मैग्नेटिक फोर्स स्ट्रांग है, चार्ज ऊपर जाए जा रहा है। एक ऐसा स्टेज आएगा जब ये मैग्नेटिक फोर्स और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स दोनों बराबर हो जाएगा, दोनों बराबर हो जाएगा तो चार्ज का मूव करना रुक जाएगा और यहाँ पर एक कांस्टेंट पोटेंशियल डिफरेंस का सेटअप हो जाएगा। मतलब एक रॉड, एक रॉड बैटरी की तरह बिहेव करने लगेगा बच्चों। एक मैग्नेटिक फील्ड में रॉड मूव करते वक्त एक बैटरी की तरह बिहेव करने लगेगा। अब जिसका जो वैल्यू है यहाँ से देख सकते हो कि मैं इसको इसको बराबर किया तो ये निकल गया। अब जैसे ही पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला लिखते हैं ई डॉट डी आर, तो भाई डेल्टा वी ई, और मैं ऐसे लिख दिया मैंने। अच्छा एक चीज़ ध्यान रखना कि इस इनमें बी वी एल में कोई भी दो अगर पैरेलल हो जाए तो ई एम एफ जीरो हो जाएगा, इस बात भी ध्यान रखिएगा। यहाँ पर B cross V dot L की बात जो होगा वो सिर्फ रहेगा बी वी एल, क्योंकि नया एंगल नब्बे डिग्री बन जाएगा इसमें। वी क्रॉस बी की बात करो, देखो V cross B, V cross B तो ऊपर की तरफ और एल वेक्टर भी ऊपर की तरफ, इसीलिए बी वी एल हो जाएगा बच्चों, जैसे कि आप देख पा रहे हो।
अच्छा, अब मुद्दा ब-, बात ये उठता है कि यार ये रॉड जो होता है ना, ये जो मूविंग रॉड होता है, ये कैसा बिहेव करेगा, बैटरी की तरह बिहेव करेगा। कैसे? अब देखा था आपने ना कि ये पॉजिटिव सारे यहाँ जा आ गया, नेगेटिव यहाँ आ गया, तो ये बिल्कुल ये रॉड ऐसा दिखाई देगा। अब मैटर ये बनता है यार कि आखिर लेंज लॉ में इसकी किसको पढ़ाया क्यों जाता है, लेंज लॉ को कैसे सपोर्ट करता है, तो आइए जरा समझिए। मान लीजिए एक रॉड है, तो पॉजिटिव चार्ज अगर इस मैग्नेटिक फील्ड में चलने लगा, अगर इस मैग्नेटिक फील्ड में चलने लगा बच्चा, सोच के देखिएगा, अगर ये मैग्नेटिक फील्ड में चल रहा है तो मैं क्या बोलने वाला हूँ कि इस पॉजिटिव चार्ज पर फोर्स लगेगा तो ऊपर जाएगा, नेगेटिव इधर जाएगा, जिस वजह से आप देख सकते हो यहाँ पर, अ, ऐसे सेटअप हो जाएगा पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज का, और यहाँ से करंट निकलेगा। आप ध्यान सुनिएगा, ऐसे करंट जाएगा, ऐसे करंट आएगा, ऐसे करंट जाएगा। अब जैसे ही इसमें करंट ऐसे जाएगा तो फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, I D L cross B, I D L cross B. तो इस तरफ से एक मैग्नेटिक फोर्स लगेगा। अगर जैसे ही इस रॉड में करंट ऊपर की तरफ जाएगा तो I D L cross B, इधर मैग्नेटिक फोर्स लगेगा। ये मैग्नेटिक फोर्स इस वेलोसिटी को खाने लगेगा, कम करने लगेगा, स्लो डाउन करने लगेगा। तब जरा सोचिए, यही तो लेंज लॉ है कि जिसके वजह से इसका जन्म हुआ है ये अपनी वजह को ही खत्म करने में लगा हुआ है। यही तो लेंज लॉ है मेरे बच्चे, यही तो लेंज लॉ है कि जिसने इसको, जिसने, जिसने इसको पैदा किया है ये उसी को मारने के चक्कर में लगा हुआ है। इसी को कहते हैं लेंज लॉ। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? हम फिर चर्चा करते हैं बच्चों। यहाँ पर हमसे पूछा गया था एक रॉड है जिसका लेंथ एल है और ये मैग्नेटिक फील्ड में ऐसे चल रहा था, तो आपको दो एंड दिया हुआ ए और बी। बोला गया कि बताइए ए और बी में से कौन सा हाई पोटेंशियल है और ईएमएफ बताइए कितना होगा। तो हमें ऐसे सोचना होगा इसको समझने के लिए कि बी वी एल क्या इन दोनों में से, इन तीनों में से कोई भी दो पैरेलल है? नहीं है, तब तो ईएमएफ सीधा लिख दो बी वी एल। और अगर हम बात करें पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज किधर मूव करेगा, तो आप सोच लीजिए पॉजिटिव चार्ज ऐसे मूव कर रहा है तो वी वी क्रॉस बी इस तरफ, मतलब सारे पॉजिटिव चार्ज इधर जमा हो गया, सारे नेगेटिव चार्ज यहाँ जमा हो गया, तो ये ऐसे बैटरी बन जाएगा बच्चों जिसका वैल्यू होगा B V L, B high potential और ए लो पोटेंशियल। यहाँ बात करो वी और एल जो है वो पैरेलल है तो बैटरी बनेगा ही नहीं, इसका ई एम एफ जीरो हो जाएगा बच्चों। यहाँ पर समझिए वी के दो कंपोनेंट आया, एक वी कॉस थीटा और एक वी साइन थीटा। तो वी साइन थीटा और एल तो पैरेलल है, तो ये तो बैटरी बना नहीं पाएगा। तो ई एम एफ जो होगा बी वी कॉस थीटा गुना एल हो जाएगा, यही ई एम एफ होगा। और आप समझ सकते हो इधर वाला पॉजिटिव इधर वाला नेगेटिव। अब यहाँ पर देखो इसका क्या कहानी बनेगा बच्चों, इसका कहानी बनेगा ई बराबर बी वी, एल के बदले में लिख देंगे टू आर, बात खत्म। एल के बदले में लिख देंगे टू आर, बिकॉज मैं तो पहले बोल चुका हूँ एल जो होता है ना वो ये होता है। अच्छा, ये बात भी समझ में आ रहा है। कई बार इस तरीके के क्वेश्चन दे देगा या इस तरीके के क्वेश्चन दे देगा कि ये रॉड रोटेट कर रहा है इस तरीके से, तो ई एम एफ पूछेगा। तो देखो इसका जो रॉड वाला, मान लो ये लेंथ एल है और इसके अबाउट रोटेट कर रहा है, मतलब ये ऐसे रोटेट कर रहा होगा, ठीक है। तो इसका ई एम एफ याद रखिएगा B omega L square by two. कई बार ये रिंग का नाम दे देता है, तो रिंग में एल को हटा के आर कर देना, हो जाएगा, इससे भी हो जाएगा बात। तो हम बात करेंगे बच्चों अल्टरनेटिंग करंट का। क्या होता है अल्टरनेटिंग करंट, आओ जरा पहले इसको समझ। What is alternating current? ऐसा करंट बच्चों, ऐसा करंट जो एक फिक्स इंटरवल के बाद अपने डायरेक्शंस को बदलते रहे, ऐसे करंट को कहते हैं अल्टरनेटिंग करंट। देखो यार करंट और टी का ग्राफ है ये, आप देख रहे हैं एक फिक्स्ड इंटरवल के बाद चीज़ें बदल रहा है, कभी करंट पॉजिटिव, कभी करंट नेगेटिव, कभी पॉजिटिव, कभी नेगेटिव। इस करंट को क्या बोलोगे? डीसी। इसे क्या बोलोगे? एसी। अच्छा जी, इसको क्या बोलोगे? जल्दी बताओ, इसको क्या बोलोगे? डीसी। इसे क्या बोलोगे? एसी। अच्छा, इसमें दो बातें होती हैं, तीन चार पांच बातें मैं याद रखना फटाफट काम करने के लिए। एवरेज करंट हाफ साइकिल में कितना होता है? Two I naught by pi. Average current full cycle में कितना होता है? जीरो। ऐसे ही ई एवरेज, वोल्टेज का जो एवरेज वैल्यू होता है हाफ साइकिल में two E naught by pi, और फुल साइकिल में कितना होता है? लड्डू जीरो। ऐसे ही आर एम एस करंट जो होता है, चाहे हाफ साइकिल में ले लो या फुल साइकिल में ले लो, वो होता है I naught by root two. E R M S क्या होता है? E naught by root two. ये सारी बातों को आपको याद रखना होगा। हम सीधा सर्किट थ्योरी में आ जाते हैं। इसमें कई तरीके के सर्किट्स होते हैं। पहला नाम लिया purely resistive circuit. Purely resistive circuit में क्या होता है जरा समझिए। ये वोल्टेज है और करंट ये रहा, तो इसमें क्या होता है, प्योरली रेसिस्टिव सर्किट में करंट का फेज और वोल्टेज का फेज बिल्कुल सेम रहता है, मतलब दोनों के बीच में फेज का डिफरेंस अगर हम बात करें तो जीरो डिग्री का हो गया आप, ठीक है। फिर बात करो, हम नाम लेंगे प्योरली कैपेसिटिव सर्किट। तो देखो प्योरली कैपेसिटिव सर्किट में क्या है कि मान लो यहाँ का वोल्टेज गिवन है ई बराबर E naught sine omega T, तो करंट क्या होगा? आई बराबर I naught cos omega T. I naught कैसे निकालोगे? E naught by X C. X C क्या होता है? एक्स सी को बोलते हैं कैपेसिटिव रिएक्टेंस। क्या कहते हैं उसको? Capacitive reactance. और ये किसके बराबर होता है? वन ओवर ओमेगा सी।
एक चीज ध्यान देना कि प्योरली कैपेसिटिव सर्किट में क्या होता है कि कैपेसिटिव, कैपेसिटिव सर्किट में जो करंट होता है वो लीड करता है वोल्टेज से। जो करंट होता है ना बच्चों लीड करता है वोल्टेज से। कितना लीड करता है? 90 डिग्री। तो मान लो ये वोल्टेज मेरा एक्स एक्सिस पर है तो जो, आ, करंट होगा वो वाई एक्सिस का अलॉन्ग चला जाएगा 90 आगे। आगे का मतलब क्या होता है? आंटी, और पीछे का मतलब क्या होता है बच्चों? अंकल। तो मान लो वोल्टेज गिवन है और करंट पूछा जाए तो 90 आगे, 90 आगे आंटी। अच्छा, करंट गिवन हो और वोल्टेज पूछे तो 90 पीछे। तो ये बात तो फिक्स है कि वोल्टेज और करंट के बीच में हमेशा एंगल, हमेशा फेज एंगल 90 डिग्री का रहेगा in the case of purely capacitive circuit. और लीड कौन करता है? करंट। लीड कौन करता है बच्चों? करंट। और एक्सी क्या है? 1 बाय ओमेगा सी। फिर बात करो, यहाँ पर एक छोटा सा क्वेश्चन ले लिया, क्वेश्चन दिया हुआ है बच्चों एक्सी का वैल्यू 5 है। मैंने सबसे पहले पूछा आपसे कि बताइए बच्चों, बताइए इसका वोल्टेज, इसका आई नॉट कितना है, तो कहोगे 2 एम्पियर। तो बच्चों बताओ इसका ई नॉट क्या लिखोगे, तो कहोगे क्या होता है आई नॉट गुना एक्स सी। तो आई नॉट कितना है? 2, और एक्स सी क्या है बच्चों? 5। तो बस निकल गया मेरा 10 वोल्ट, इसका वैल्यू आ गया ई नॉट का। हम फिर बात करेंगे आपसे, मैंने कहा आई आर एम एस बताओ कितना होगा, तब का जवाब होता है I naught by root two. I naught है कितना बच्चों? 2, तो 2 बाय रूट टू मतलब रूट टू एम्पियर। अगर हम बात करें ई आर एम एस, तो कहोगे ई आर एम एस का value E naught by root two. E naught कितना है बच्चों? 10 बाय रूट टू, इतना वोल्ट। अब जो बात मैं कहने जा रहा हूँ उसको थोड़ा ध्यान सुनो। मैंने पूछा कि बताइए कि voltage as a function of time क्या होगा, तो हम तरीका देखिए हम कैसे करते हैं। हम क्या करेंगे, ई बराबर ई नॉट, ई नॉट का वैल्यू कितना है 10, 10। उसके बाद क्या करना सुनते जाना, ये पूरा का पूरा लिख दो, पूरा का पूरा लिख दो। चलो बहुत अच्छा लिख दिया जी, sine omega T plus 30 degree. अब तुम देखो तुम्हारे सामने करंट गिवन था और वोल्टेज पूछ लिया, तो भाई तुम्हें पता है कि प्योरली कैपेसिटिव सर्किट में, प्योरली कैपेसिटिव सर्किट में करंट जो भी होता है ना उससे 90 डिग्री पीछे होता है वोल्टेज। 90 डिग्री पीछे कौन होता है? वोल्टेज। 90 डिग्री अगर पीछे होता है वोल्टेज तो वोल्टेज में 90 डिग्री पीछे कर दो, तो योर फाइनल आंसर कितना हो जाएगा? 10 साइन ओमेगा टी माइनस 60 डिग्री। यही इसका आंसर हो जाएगा वोल्टेज इक्वेशन का। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा बच्चों। हम फिर चर्चा करते हैं बच्चों प्योरली इंडक्टिव सर्किट में। तो प्योरली इंडक्टिव सर्किट में हम क्या बात करेंगे, सोच के देखो। प्योरली इंडक्टिव सर्किट में हम क्या बात करने जा रहे हैं, आपका जवाब होगा कि इसमें आई का वैल्यू दे रखा है मान लो, और ई पूछा जाए तो देखो ये ई नॉट क्या होता है, I naught times XL. XL को बोलते हैं इंडक्टिव रिएक्टेंस। क्या बोलते हैं इसको? Inductive reactance.
और इंडक्टिव रिएक्टेंस जो होता है ना बच्चों, वो होता है ओमेगा एल। क्या होता है? Omega L. अच्छा सुनना ध्यान से, मैं जो बोलने जा रहा हूँ, ये करंट है और ये वोल्टेज है, ये करंट है और ये वोल्टेज है। तो मैंने आपसे पूछा कि बताइए कि करंट और वोल्टेज के बीच में यहाँ पर कितना फेज होगा, तो फेज तो 90 ही होगा, लेकिन इसमें क्या है कि वोल्टेज आगे बढ़ जाता है, करंट पीछे रहता है। तो इसमें आगे कौन रहता है? वोल्टेज, और पीछे कौन रहता है? करंट। ये बात भी याद रखिएगा। जैसे एक छोटा सा क्वेश्चन ले लिया, मैंने कहा इसमें भी वही सारी बात है। तो पहले मुझे बताओ ई नॉट कितना होगा, तो कहोगे 10 वोल्ट। बताओ आई नॉट कितना होगा बच्चों, तो कहोगे E naught by XL. E naught है 10 और एक्सएल कितना है 2, तो ये 5 एम्पियर आ गया बच्चों। अगर मैं आपसे पूछूं कि E average in half cycle, तो two E naught by pi, E naught क्या है 10, 20 बाई पाई। अगर मैं पूछता हूं आपसे आई आर एम एस, तो कहोगे I naught by root two, मतलब पाँच बाई रूट टू। यही बात मैं पूछता हूं आपसे कि current as a function of time, तो बिल्कुल मत घबराइए, पहले ऐसे लिखिए आई नॉट, आई बराबर आई नॉट, और वो इक्वेशन को तो एज इट इज टिप दीजिए पहले, साइन ओमेगा टी प्लस डेढ़ सौ डिग्री, ठीक है, ओमेगा टी प्लस डेढ़ सौ डिग्री। और आप जानते हो कि वोल्टेज के जो इक्वेशन होते हैं वो करंट से 90 डिग्री आगे होते हैं, मतलब करंट 90 डिग्री पीछे हो जाएंगे बच्चों। तो आपका जो फाइनल आंसर आएगा वो कितना आ गया बच्चों, 5 साइन ओमेगा टी माइनस साठ डिग्री। उम्मीद करता हूँ इतनी बात भी समझ में आ गया होगा। हम बात करेंगे आरसी सर्किट। देखिए आरसी सर्किट के टेक्निक बताता हूँ, ध्यान रखिएगा। इसमें क्या है कि, अ, you know Z जो होता है इसे कहते हैं इंपिडेंस। जेड का जो वैल्यू होता है वो होता है XC square plus are का स्क्वायर। इस केस में जो वोल्टेज होता है वो क्या होता है, वी आर का स्क्वायर प्लस वी सी का स्क्वायर। अच्छा, अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि भाई करंट और वोल्टेज के बीच में, करंट और वोल्टेज के बीच में एंगल कितना होता है बच्चों, अल्फा। तो मैं यहाँ पर जो रिजल्टेंट बनता है, सॉरी करंट और वोल्टेज के बीच में एंगल कितना बनता है, तो मैं यहाँ पर तुमसे पूछा जाता है कि फेज एंगल बताओ कितना होगा, तो टेन अल्फा क्या लिखोगे, एक्स सी बाई आर. क्या लिखोगे, एक्स सी बाई आर. अब जो बोलने जा रहा हूँ उसको ध्यानपूर्वक सुनोगे कि अगर करंट गिवन हो और वोल्टेज पूछे तो माइनस अल्फा कर देना, और वोल्टेज गिवन हो और करंट पूछे तो प्लस अल्फा कर देना। इस टेक्निक को ध्यान रखना। जैसे छोटा सा क्वेश्चन लिया तो मैं समझाने के लिए यहाँ पर देखो वोल्टेज गिवन है और करंट पूछे, करंट पूछे तो हमें क्या लिखना होगा, देखो वोल्टेज गिवन हो और करंट पूछे तो प्लस अल्फा कर देना, प्लस अल्फा कर देना। तो एक छोटा सा काम क्यों नहीं कर लेते हो, पहले अल्फा ही निकाल लो। Tan alpha is, tan alpha is X C by R. X C है कितना बच्चों, तीन बाई चार। अल्फा कितना लिखोगे, थर्टी सेवन डिग्री। तीन बटे चार क्या होता है, थर्टी सेवन डिग्री। तो पहले मुझे ये बताओ ई बराबर क्या लिखोगे, ई बराबर दे रखा है तो हमें करंट निकालना है, तो करंट क्या होता है बच्चों, I equal to I naught sine omega t plus thirty degree, ये तो रहने देना ऐसे ही। और अगर करंट पूछ रहा है, वोल्टेज गिवन था तो प्लस अल्फा, तो प्लस थर्टी सेवन डिग्री, बस आई नॉट निकाल दो। आई नॉट तुम्हारे लिए बाएं हाथ का खेल है, ई नॉट बाय जेड। तो जेड कैसे निकालोगे बच्चों, चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर मतलब पाँच, तो ई नॉट है you know दस बाय पाँच, दो एम्पियर। तो your final answer is दो sine omega t plus sixty seven degree. तो उम्मीद करता हूँ इतनी बात तो समझ में आ ही गया होगा बच्चों। अब यहाँ पर देखो एल आर सर्किट में बिल्कुल आर सी सर्किट जैसा ही है, लेकिन इसमें क्या है थोड़ा सा अंतर है कि जेड जो होगा वो एक्सएल का स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर होगा, और टेन अल्फा जो होगा वो ऐसे ही रहेगा, वहाँ एक्स सी बाय are था, यहाँ एक्सएल बाय are है। यहाँ का भी वोल्टेज होगा वी आर का स्क्वायर प्लस वी एल का स्क्वायर। लेकिन यहाँ ध्यान दीजिएगा, अगर करंट गिवन हो और वोल्टेज पूछे तो प्लस अल्फा, और वोल्टेज गिवन हो और करंट पूछे तो माइनस अल्फा। जैसे छोटा सा क्वेश्चन ले लेता हूँ मैं, यहाँ पर देखो करंट गिवन है और वोल्टेज पूछा गया, करंट गिवन है और वोल्टेज पूछा जाए तो प्लस अल्फा, तो हमें यहाँ पर प्लस अल्फा लिखना होगा क्योंकि यहाँ करंट गिवन है और वोल्टेज पूछ रहा है। तो पहले जेड निकालो, जेड कितना हो जाएगा बच्चों, चार का स्क्वायर पर तीन का स्क्वायर मतलब पच्चीस मतलब पाँच। मुझे वोल्टेज चाहिए बच्चों, तो ई नोट क्या लिखोगे, I naught times Z. I naught है कितना, दो गुना जेड पाँच, दस वोल्ट। अब हमें एंग-, हमें एंगल भी निकालना होगा कि करंट और वोल्टेज के बीच में कितना एंगल है, तो tan alpha is XL by R, tan alpha is XL by R. तो बच्चों हम लिख सकते हैं tan alpha is, you know, tan alpha is XL कितना है चार बाई तीन, तो भाई फिफ्टी थ्री डिग्री हो जाएगा अल्फा का वैल्यू फिफ्टी थ्री डिग्री। अब जरा सोचने की कोशिश करिएगा, करंट गिवन है और वोल्टेज पूछ रहा है, तो वोल्टेज क्या लिखेंगे, ई बराबर ई नॉट, ई नॉट है दस, वो एज इट इज टेप दो sine omega t plus thirty degree, ये तो पूरा का पूरा ऐसे ही टेप दो यहाँ से यहाँ तक। अब यहाँ पर देखो मैंने क्या सिखाया था कि करंट गिवन है और वोल्टेज पूछा जाए एल आर सर्किट में तो अल्फा को ऐड कर देना, तो अल्फा ऐड कर दो यार, बस इसी का आंसर यही हो जाएगा बच्चों। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में बहुत अच्छे से आ गया होगा, एल आर सर्किट भी समझ में आ गया। चलिए एल सी आर को देखते हैं, देखने की कोशिश करते हैं। तो चलिए बच्चों लोग स्टार्ट करें अब एल सी आर सर्किट को। एल सी आर सर्किट के बारे में बहुत अच्छे से समझना होगा, बहुत अच्छा फील आएगा। देखो एल सी आर में भी बिल्कुल वही कहानी है बच्चों, इसमें कुछ TECHNIQUES हमें बताना पड़ेगा। तो पहले एक बार समझो कि इसका जो जेड होगा, जिसको इम्पिडेंस बोल रहे हो, क्या होगा, R square plus XL minus XC का स्क्वायर। ध्यान रखिएगा यहाँ पर तीन केस बन सकते हैं, एक्सएल एक्ससी के बराबर भी हो सकता है, एक्सएल एक्ससी से बड़ा हो सकता है, एक्सएल एक्ससी से छोटा हो सकता है, तीनों अलग अलग केस जाएंगे। तो जेड हो जाएगा impedance R square plus एक्सएल माइनस एक्सी का होल स्क्वायर। हमने फिलहाल मान लिया एक्सएल बड़ा है एक्सी से, और वोल्टेज क्या लिखोगे तो कहोगे वी आर का square plus V L minus V C का स्क्वायर। यहाँ पर अल्फा निकालेंगे, अल्फा मतलब करंट और वोल्टेज के बीच में एंगल क्या होगा, तो कहोगे XL minus XC by R. और एक important point power factor, power factor हो जाएगा बच्चों cos alpha is R by Z. अच्छा ये ध्यान रखिएगा, जेड क्या है, इंपिडेंस। ध्यान रखिएगा, एक बात इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूं, ध्यानपूर्वक सुनो, कान खोल के सुनो भैया। कॉस अल्फा का वैल्यू, पावर फैक्टर का वैल्यू प्योरली रेसिस्टिव सर्किट में तो वन होता है, इंडक्टिव सर्किट में जीरो, कैपेसिटिव सर्किट में जीरो, एलसी ऑसिलेशन वाले केस में जीरो। बात हम करें भाई कि आरसी सर्किट में क्या होगा, आर बाई जेड, एलसीआर में क्या होगा, आर बाई जेड, एलआर में क्या होगा, आर बाई जेड। याद रखना ये चार्ट जो मैंने बोला है अभी, कान खोल के सुन लो, ये याद रखना, हमारे एग्जाम में सीधा पूछे जाते हैं इस पे क्वेश्चंस। तो चलो बिना कुछ बातें किए हम लोग स्टार्ट करें। हमें क्वेश्चन में ऐसा दिया हुआ है कि आर दे रखा है, एक्सएल दे रखा है, एक्ससी दे रखा है और यहाँ वी नॉट दे रखा है बच्चों। तो बोला करंट एम्पलीट्यूड मतलब मैक्सिमम करंट, करंट एम्पलीट्यूड का मतलब क्या है, maximum value. Current amplitude, current amplitude बच्चों, current amplitude in the circuit is कितना, तो क्या कहोगे, करंट क्या होता है, वी नॉट बाई जेड। तो पहले जेड निकाल लेते हैं यार, आर क्या होता है, आर, आर क्या है तीस, तो थर्टी का square plus X C minus X L, क्योंकि एक्स सी बड़ा है एक्स एल से, अगर एक्स एल बड़ा होता है एक्स सी से तो हम क्या लिखते हैं, एक्स एल माइनस एक्स सी, अस्सी में से चालीस गया चालीस, चालीस का स्क्वायर मतलब ये हो गया डाटा पचास। तो सही है ना बच्चों, जेड निकल गया पचास, तो आई नॉट क्या लिखेंगे, V naught by Z, we have given V naught is दो सौ वोल्ट, तो दो सौ डिवाइडेड बाय पचास, और हम कह सकते हैं कि दिस इज द चार ampere current, the current amplitude is चार एम्पियर। हम फिर बात करेंगे phase difference between current and voltage. बड़ी आसानी से मैंने कहा था कि देखो टेन फाइव जो होगा इसको या तो लिख दो XL minus XC by R या XC minus XL by R, depend on कि एक्सी बड़ा है कि एक्सएल बड़ा है। तो एक्सी बड़ा है यहाँ पर तो अस्सी में से चालीस, you know XC minus XL, XC में से चालीस मतलब चालीस डिवाइडेड बाय आर तीस, तो बड़ी आसानी से हम कह देंगे कि tan alpha is four by three fifty three degree, है ना। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे? बिल्कुल समझ पा रहे होंगे। ऐसे मैं बोल सकता हूँ कि amplitude of voltage across the capacitor and coil, तो देखो amplitude of voltage across the capacitor, तो कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज को क्या होगा, वीसी, और ये किसके बराबर होगा, I naught times XC, I naught times XC, तो आई नॉट है कितना चार, और एक्सी कितना है बच्चों, एक्सी कितना है जरा बताना, एक्सी कितना है, एक्सी कितना है बच्चों? तो आपका जवाब होगा 80। तो बस आराम से बता दिया कि इसका वैल्यू 320 वोल्ट आ जाएगा बच्चों। लेकिन अगर हम बात करेंगे कॉइल में, तो coil, what is coil, this is the coil, L R circuit the coil. तो कॉइल में कितना होगा, तो कहेंगे I naught times R square plus XL का स्क्वायर। आर भी पता है, एक्सएल भी पता है, निकाल दीजिए। ध्यान रखिए कॉइल का नाम ले रहा है तो एल आर, कॉइल का नाम ले रहा है तो एल आर। चलो नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, अगला कॉन्सेप्ट को समझो ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है एलसीआर सर्किट के मैक्सिमम पावर। तो तुम जानते हो कि E बराबर E naught sine omega T, तो पावर का फार्मूला क्या होता है, आई स्क्वायर आर, पर I is I R M S. इसको मैं लिख सकता हूँ ई आर एम एस का square by Z square, because I R M S होता क्या है, याद है ना आपको? I R M S क्या होता था बच्चों, E R M S by Z. तो I R M S का स्क्वायर क्या लिखेंगे, ई आर एम एस का square by Z square into R. अब जेड क्या होता है ये बात तो आप जानते हो, एक्सएल माइनस एक्सी का स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर। तो मैं पूछता हूं कि पावर मैक्सिमम कब होगा बच्चों, जब जेड मिनिमम होगा। अच्छा जेड मिनिमम कब होगा, जब एक्सएल बड़ा ओवर हो जाएगा एक्सी के। एक्सएल होता क्या है, ओमेगा एल, एक्सी क्या होता है, वन बाय ओमेगा सी। तो ओमेगा क्या लिखेंगे बच्चों, ओमेगा लिखेंगे वन बाय अंडर रूट में एल सी। और ओमेगा होता क्या है बच्चों, तो आप तो जानते हो टू पाई इंटू फ्रीक्वेंसी होता है। तो फ्रीक्वेंसी हो जाएगा one over two pi under root में L C. This is known as, this is known as the resonating conditions. और इस केस में मैक्सिमम एनर्जी फ्लो करेगा। बड़ी आसानी से हम बता सकते हैं इन चीज़ों को, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी की कहानी, ये तभी कहानी एग्जिस्ट किया है जब एक्सएल बराबर था एक्सी के। उस केस में ओमेगा किसके बराबर था, one by root under L C. अब यहाँ पर सामने क्वेश्चन आ रहा है, सुनिए क्या क्या कहना चाह रहा है ये। एलसीआर सर्किट के ऊपर कुछ कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। The amplitude of current flowing through the LCR is ten root two ampere. और भैया एम्पलीट्यूड दे रखा है ना, तो हम क्या करेंगे, पहले ना हम वी आर एम एस ने, अच्छा सुनो, द इम्पीडेंस, इम्पीडेंस कैसे निकालते हैं, इम्पीडेंस होता है V R M S by R M S. तो पहले I R M S निकालते हैं, I R M S कितना लिखेंगे, आई नॉट है ten root two by root two, तो भाई I R M S निकल गया दस, तो बढ़िया है भाई, I R M S निकल गया दस। बस एक बार वी आर एम एस निकाल दें, तो वी आर एम एस कैसे निकालेंगे, वी आर का square plus V L minus V C का स्क्वायर। तो वी आर क्या है, वी आर क्या है, देखो ध्यान से, वी आर क्या है चालीस, तो चालीस का स्क्वायर, चालीस का स्क्वायर, चालीस में से दस का स्क्वायर मतलब तीस का स्क्वायर, और ये हो जाएगा पचास।
तो हम क्या देंगे इसका आंसर 5 एम्पियर। बच्चों बड़ी आसानी से आपने कह दिया कि इसका आंसर होगा 5 एम्पियर, है ना। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन देख रहे हो ना, बिल्कुल लॉलीपॉप लॉलीपॉप क्वेश्चन सा। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें दिया हुआ है कि जो आर दे रख-, दे रखा है इसका वैल्यू है 1 by omega C we have given in the question. P current is I naught, ये भी दे रखा है, ठीक है। The angular frequency of voltage change to omega by three root three. अब एंगुलर फ्रीक्वेंसी को बदल दिया, पहले जो ओमेगा नॉट था ओमेगा था, अब ओमेगा बाय रूट थ्री कर दिया, तो नया आई मैक्सिमम करंट क्या होगा? तो तुम तो जानते हो कि करंट क्या होता है, वी नॉट बाय जेड। तो जेड क्या लिखेंगे आर सर्किट में, आर स्क्वायर प्लस एक्स सी का square. What is X C, 1 over omega C का स्क्वायर। बस इस आर के बदले में मैंने ये पुट कर दिया 1 बाय ओमेगा सी, तो मेरा टर्म डिफाइन होकर ये आ गया बच्चों। चलो पहला इक्वेशन मान लेते हैं इसको। और क्या कहना चाह रहा है कि हमने ओमेगा को बदल दिया, ओमेगा को बदल के कितना कर दिया, ओमेगा बाय रूट थ्री कर दिया। तो आर तो वही है ना, आर का वैल्यू तो 1 बाय ओमेगा सी है, बस ओमेगा के बदले में हमने पुट कर दिया है ओमेगा बाय रूट थ्री। जब इसको वैल्यू पुट किया तो इतना हो गया। इन दोनों को डिवाइड कर दिए तो I dash by I dash equal to I naught by root two निकल जाएगा, मतलब ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। हमसे पूछा गया था कि नया पीक करंट क्या होगा, तो answer is I naught by root two. Next question, अब यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है कि एसी वोल्टेज है, uh, is applied to resistance and inductor. तो ये रेसिस्टेंस है और ये इंडक्टर है बच्चों, एल आर सर्किट का नाम लिया हुआ है इसने। अच्छा, एक्सएल एक्सएल एक्स आर बराबर है, एक्सएल और आर दोनों बराबर है, इसका वैल्यू है 3 ओम 3 ओम। तो आपसे पूछा क्या गया है, the phase difference between okay current and voltage. तो कैसे निकालते हो फेज डिफरेंस, तो तुम जानते हो tan phi is XL by R, XL है 3, आर है 3, तो ये 1 आ गया, तो टेन फाई बराबर 1, तो इसीलिए टेन फाई का वैल्यू अगर 1 के बराबर आ जाएगा बच्चों तो एंगल कितना हो जाएगा 45 degree. We can easily calculate here. Next question की तरफ आओ, थोड़े से और स्पीडली चल रहा हूँ मैं थोड़ा सा। क्या कहना चाह रहा है, the power, the potential difference across the resistance, capacitance and inductance are 80 volt, 40 volt and 100 volt respectively in LCR circuit. The power factor is. ठीक है भैया, पावर फैक्टर होता क्या पहले ये बताओ। कॉस फाई, कॉस फाई का वैल्यू क्या होता है, आर बाय जेड। सुनिएगा, ध्यान सुनिएगा। तो क्या मैं इस आर को, मैं ऐसे गेम खेलता हूँ, एक थोड़ा सा गेम प्लान करता हूँ, ऊपर नीचे आई नॉट से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो ये हो गया I naught R by I naught Z. क्या मैं आई नॉट आर को लिख सकता हूँ वोल्टेज अक्रॉस रेसिस्टेंस, और आई नॉट जेड को लिख सकता हूँ मेन वोल्टेज। बस मेन वोल्टेज निकाल दो, हो जाएगा।
तो मेन वोल्टेज आएगा कितना, वी आर कितना दे रखा है पढ़िए, रेसिस्टेंस के क्रॉस 80 है तो 80 का स्क्वायर बच्चों प्लस 100 में से 40, 60 का स्क्वायर, तो आ जाएगा 100 वोल्ट। तो अब जरा बताओ मुझे आ, इसका आंसर कितना हो गया। वी आर है 80 डिवाइडेड बाय 100, इसका मतलब 0.8 एम पी है, 0.8 इसका पावर फैक्टर हो जाएगा। बड़ी आसानी से कह देंगे इसका आंसर सी पार्ट 0.8 हो जाएगा बच्चों। चलिए हम फिर बात करेंगे आपसे, थोड़ा सा और बात हमें करना होगा। हमें क्वेश्चन बहुत प्यारा क्वेश्चन दिया एलसीआर सर्किट में। एलसीआर सर्किट का एक बार डायग्राम बना लीजिए। ये आर है, ये एल है, ये सी है। अब हमें क्वेश्चन में क्या बोला गया बच्चों, एलसीआर सर्किट में जब एल को रिमूव किया गया, जब इसको हटा दिया मैंने, तो this is RC circuit है ना, एल को हटा दिया तो आरसी सर्किट बन गया। तो उस केस में कह रहा है कि फेज डिफरेंस जो है वो पाई बाय थ्री है। तो मैं कह सकता हूँ अब ये, अब ये जैसे ही एल को हटाओगे तो आरसी सर्किट बन जाएगा। तो उस केस में फेज डिफरेंस पाई बाय थ्री है, तो टेन पाई बाय थ्री बराबर X C by R, yes okay. अच्छा बच्चों आप क्या कह रहा है कि instead of C remove from the circuit, जैसे ही सी को हटाऊंगा तब ये बन गया एल आर सर्किट बन जाएगा। तो टेन पाई, टेन फाइव क्या होता है, एक्स एल बाई आर. अब देखो ये दोनों का एंगल बराबर दे रखा है, मैं इन दोनों को इक्वेट कर लिया ऐसे कि एक्स एल बाई आर ये बराबर एक्स सी बाई आर, क्योंकि ये दोनों तो बराबर ही थे। तो ये देखो कट जाएगा तो एक्सएल बराबर एक्स सी हो गया। और अगर एक्सएल बराबर एक्स सी हो जाएगा, देखो एक्सएल बराबर एक्स सी हो जाएगा तो जो भी रिजल्टेंट होगा वो इसके अलॉन्ग होगा, रेसिस्टेंस के अलॉन्ग। रेसिस्टेंस के अलॉन्ग जो होगा, आप तो जानते हो कि रेसिस्टेंस के अलॉन्ग करंट और वोल्टेज का डायरेक्शन सेम होता है। तो अगर वोल्टेज और करंट डायरेक्शन सेम हो जाएगा तो अल्फा डिग्री जीरो डिग्री हो जाएगा। अल्फा जीरो हो गया तो कॉस फाई का वैल्यू, कॉस फाई का वैल्यू बच्चों वन हो जाएगा। हम कह सकते हैं इस कंडीशन में पावर फैक्टर वन हो जाएगा बच्चों। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में अच्छे से आने लगा होगा चीज़ें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन जब थोड़े कॉन्सेप्ट समझते हैं हम लोग, ट्रांसफार्मर की पूरी कहानी सुनते हैं। ट्रांसफार्मर बड़ी आसान चीज़ है और थोड़ा सा इसमें थोड़ा समझदारी की तरफ बढ़ें और करते जाए, जल्दी जल्दी क्वेश्चंस बन ही जाते हैं। ट्रांसफार्मर में क्या होता है, देखो ये बिना पावर कंजम्पशन को बदले वोल्टेज लेवल को चेंज कर लेता है, ये इसका फंडा होता है। ये म्यूचुअल इंडक्टेंस पे आधारित कॉन्सेप्ट्स होता है। इधर प्राइमरी होते हैं, इधर सेकेंडरी वाइंडिंग होते हैं। ये नंबर ऑफ प्राइमरी वाइंडिंग है, N P is number of primary winding, I P is primary current, B P is primary voltage, N S is secondary voltage, I S is secondary current and V S is secondary voltage. तो मैंने कहा ना, बिना पावर बदले अपने वोल्टेज लेवल को चेंज कर लेता है। कोई भी ट्रांसफार्मर के क्वेश्चन आएगा तो आप इसको याद रखेंगे तो बड़ी काम हो जाएगा, इसी से सारा क्वेश्चन बन जाएगा। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, एफिशिएंसी V S I S by V P I P, output by input जो भी है। अच्छा, ये भी ध्यान रखिएगा, V S is 180 degree out of phase with V P. ये सारी बातों को याद रखिएगा। इसमें दो बातें और मैंने बोला, एन एस बड़ा है एन पी से तो स्टेप अप, और एन एस छोटा है एन पी से तो स्टेप डाउन। सीधा हम क्वेश्चन की तरफ आते हैं, क्या कहना चाहता है क्वेश्चन, कैसे क्वेश्चन आएंगे। कह रहा है कि step down transformer connected to an AC main supply, ठीक है, ऑफ 220 वोल्ट, बहुत अच्छी बात है, is made to operate at 11 volt and 44 watt. देखो मैंने कहा ना, बिना पावर बदले, इसलिए अपने वोल्टेज लेवल को चेंज करना है, तो पावर तो 44 ही वोल्ट, 44 ही रहेगा, ठीक है। तो what is the current in the primary circuit, तो पहले ये देखो कि पहले तुम ये समझो, इस क्वेश्चन को देखो और बताओ कि पहले जो था वो कितना था, 220 वोल्ट। तो इसका जो वीपी है प्राइमरी है 220 वोल्ट का था, प्राइमरी 220 वोल्ट का है और ऑपरेट करवाना है 11 वोल्ट पे, तो वीएस हो गया 11 और बीपी हो गया 220, तो आईपी कितना हो जाएगा बच्चों, 44/220, मतलब ये हो जाएगा 0.2 एम्पियर। बड़ी आसानी से हम क्वेश्चन बना सकते हैं अगर वो रिजल्ट याद रहेगा। और कौन सा रिजल्ट की बात कर रहा हूँ मैं, मैं बात कर रहा हूँ इस रिजल्ट की बात कर रहा हूँ। अगर हर बच्चा को याद रखना होगा ये रिजल्ट, ये रिजल्ट और ये रिजल्ट, अगर ये दोनों रिजल्ट आप याद रखते हो तो ट्रांसफार्मर के कैसा भी क्वेश्चन आएगा आप यू बना दोगे। इस बात को जरूर याद रखना कि ट्रांसफार्मर का कॉन्सेप्ट ही यही होता है कि बिना पावर चेंज किए, बिना पावर चेंज किए अपने वोल्टेज लेवल को चेंज कर लेता है। यही इसका मेन सिद्धांत होता है। ये म्यूचुअल इंडक्टेंस पर आधारित चीज़ें हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, एक दो क्वेश्चन और करके और चीज़ों को हम विराम देंगे। अब अब एक अच्छा क्वेश्चन आया है, एक नीट के क्वेश्चन जे, जे पी एम टी में आया हुआ क्वेश्चन था। कह रहे कि 220 वोल्ट इनपुट है, ठीक है, 220 वोल्ट इनपुट मतलब VP 220 is applied to a transformer, the output circuit draw a current of 2 ampere, मतलब I S is 2 ampere, ठीक है, एट 440 वोल्ट मतलब V S 440 volt, in the efficiency of the transformer is 0.8, मतलब 80%, ठीक है। तो बच्चे आप उससे पूछा जा रहा है the current drawn by primary winding is, तो आपको पता है नंबर एफिशिएंसी क्या होता है, V S I S by V P I P, तो V S I S by V P I P और एफिशिएंसी दे रखा है, तो बड़ी आसानी से हम लोग, आ, आराम से बता सकते हैं कि I P का वैल्यू क्या होगा बच्चों। तो इस प्रकार से बच्चों हम लोगों ने मैग्नेटिज्म, E M I, A C के हर अच्छे से अच्छे कॉन्सेप्ट्स को डील करने की कोशिश किया है। तो अब ये बात ध्यान रखिएगा कि मैं तो पूरी कोशिश किया था मेरे बच्चे, मैं तो पूरी कोशिश किया हूँ कि आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम स्कोर दूँ, लेकिन एक चीज़ और ध्यान देना, मैं आपका साथ नहीं छोड़ने वाला हूँ आज। मैं आपका साथ, मैंने कहा ना आपको 5 मई तक आपके साथ हूँ।
बिल्कुल चट्टान की खड़े तरह खड़े रहूंगा। 5 मई तक का बिल्कुल आपके पीछे खड़ा हूं मैं, किसी की हिम्मत नहीं कि आपको उड़ा दे। बस आप अच्छे से करते रहो। अब बचा हीट एंड थर्मोडायनामिक्स, तो चूंकि अब समय कम है और प्रॉब्लम क्या है कि इतने ज़्यादा हम करवाएंगे तो कहीं आप उलझ ना जाओ। तो हीट एंड थर्मोडायनामिक्स का जो कोर कॉन्सेप्ट है, जो मेन कॉन्सेप्ट है, जो मेन क्वेश्चंस आने हैं, मैं अभी 3 घंटे का एक वीडियो बनाऊंगा, 2 दिन रहेगा वीडियो, 3-3 घंटे का। और उस 3 घंटे का वीडियो में आपको मैं 2 दिन जो सबसे बेस्ट क्वेश्चन होंगे, जो बिल्कुल अति संभावित क्वेश्चन होंगे, उसमें कोई थ्योरी नहीं चलेगा, ध्यान रखिएगा, उसमें कोई थ्योरी होगा ही नहीं। बिल्कुल पीवाईक्यू उठाऊंगा, और वो भी पीवाईक्यू वो उठाऊंगा पीवाईक्यू जो मुझे लगता है कि यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पीवाईक्यू होगा, वो सबसे बेस्टेस्ट जो पीवाईक्यू में होगा, मैं उसको उठा करके वहाँ पर प्लेस करूँगा। तो ध्यान रखिएगा हीट एंड थर्मोडायनामिक्स। और मैं कोशिश करूंगा कि एरर मेजरमेंट मैंने नहीं करवाई यूनिट डायमेंशंस को, तो एरर मेजरमेंट और यूनिट डायमेंशंस के क्वेश्चंस को ज़्यादा से ज़्यादा उस 3 घंटे के वीडियो में हम कवर कर देंगे, ताकि हमारे बच्चे को कोई किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। तो मेरे बच्चे, हम बहुत उम्मीद कर रखे हैं आपसे। तो ये जो हमारा वीडियो सीरीज़ था, हम इस प्रकार से इसको फिनिश कर रहे हैं, लेकिन हाँ, हम आपका साथ नहीं छोड़ रहे हैं। बस ये ध्यान रखिएगा कि कल से ही, बिल्कुल कल से बच्चों, कल से ही हम 3 घंटे का वीडियो लेके फिर से आ रहे हैं, लेकिन अब वो 1 घंटे आधे घंटे का वीडियो नहीं होगा। उस 3 घंटे के वीडियो में आपके पूरी physics को हम ख़त्म कर देंगे, पूरी physics ख़त्म करेंगे बच्चों। उस physics में सारे पीवाईक्यू उठाएंगे, सारे एनसीईआरटी के प्रॉब्लम उठाएंगे, जो मुझे बेस्टेस्ट लगेगा, जो मुझे लगेगा कि नहीं सबसे बेस्ट है, उसको उठा करके आपके सामने रखूंगा। और बस ये ध्यान रखना, जीत सिर्फ हमारी होगी, सिर्फ हमारी, तो कोई चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम आपके साथ खड़े हैं। चलो आज के लिए इतना ही मेरे बच्चे, मिलता है कल 3 घंटे वीडियो के साथ। जय हिंद।